चलिए नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। और आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे सेट नंबर 29 टेक्नीशियन का सेट नंबर 29। तो सेट नंबर 29 के क्वेश्चंस को हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। पहला सवाल आपका जो 12 नंबर सवाल मैथ्स का था, 12 नंबर सवाल आपका मैथ्स का था और हम लोग देखेंगे आराम से, इसमें देखने की कोशिश करेंगे। तो फटाफट सभी लोग आज की क्लास को शेयर कर देंगे और लाइक भी कर देंगे। तो ये पहला सवाल आपके स्क्रीन पे था, ये पहला सवाल आपके स्क्रीन पे है। यहाँ पे बोला गया जमीन पर खड़ी एक महिला, एक महिला यहाँ पे जमीन पे खड़ी है, ठीक है, एक महिला जमीन पे यहाँ पे खड़ी है और एक आरंभिक गति में 36 मीटर लंबे टावर के ऊपर का उन्नयन कोण, मतलब यहाँ से ये जो देखा गया ये 36 मीटर एक लंबा है ना <clears throat> खड़ी एक यहाँ पे है टावर है और यहाँ से इस बिंदु से, बिंदु ए से इसका जो एंगल है वो बन, उन्नयन कोण बनाया है वो 60 डिग्री। अब ये बोला कि ये इधर खिसकते गया और उससे दूर गया और दूर गया यहाँ पे बी आया, तो यहाँ पे बोल रहा है कि इसका डिग्री जो बनाया है वो 30 डिग्री बनाया है, 30 डिग्री। तो यही वाला पूछ रहा है दूरी कि कितना दूरी है ना, वो बोला कि आरंभिक स्थिति से कितने दूर चली गई, तो आरंभिक स्थिति ये है और यहाँ चल आई, तो इस दूरी को निकालना है कि ये दूरी कितना है, ठीक है, यही दूरी आपको फाइंड आउट करना है। तो एक बात समझिएगा, बहुत आसान है, बहुत आसान है कि ये अगर 60 होगा तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा आपका रूट थ्री होता है और इसके बेस वाला रेशियो क्या होता है, 1 होता है। आप जानते होंगे मेरे भाई, आप जानते होंगे कि ये अगर 60 है, अगर ये 60 डिग्री होता है तो इसके सामने वाला भुजा जो रेशियो होगा वो रूट थ्री होगा, ये 1 होगा। अगर ये 30 होगा, है ना, ये अगर 30 होगा तो इसके सामने वाले छोटी भुजा 1 होगा और ये आपका रूट थ्री होगा। और ये अगर 45 होगा तो ये 45 होगा तो ये 1 और ये 1 होगा, ठीक है। तो यहां से देखने को मिला कि ये रूट थ्री और ये 1 है, अगर ये 30 है, 30 है तो ये पूरा नीचे वाला आपका क्या हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा और ये 1 होगा। एक बात बताइए, ये 30 वाला कह रहा है कि ये भुजा आपका, ये जो लेंथ है ये 1 है और 60 कह रहा है ये रूट थ्री है, तो ये दोनों को बराबर होने के लिए 1 को ही हमको रूट थ्री करना पड़ेगा। तो ये रूट थ्री किए तो ये आ गया कितना, 3। तो पूरा ओवरऑल 3 आया, तो 3 पूरा पूरे 3 आया तो ये आपका 2 आएगा क्योंकि ये 1 है।
ठीक है। तो यहां से एक बात बताइए, रूट थ्री यूनिट बराबर दे रखा है आपका छत्तीस, रूट थ्री यूनिट बराबर दे रखा है छत्तीस, निकालना है दो यूनिट का तो दो गुना कर देंगे, ये वाला निकालना है तो दो यूनिट ये पीछे भागा तो ये आरंभिक बिंदु से यहाँ पहुंची है तो दो यूनिट आपके दूरी तक कवर किया गया है, इसी को कंजुगेट मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ देखिए root three into root three तीन, तो ये बारह से कट जाएगा और बारह दूनी चौबीस रूट थ्री इसका आंसर आ गया, है ना, मीटर में इसका आंसर आ गया। Option number C is the right answer, option C इसका सही आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, इस बात को आप देख लेंगे मेरे भाई, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, है ना। ये आरंभिक बिंदु पर ए पर थी और इससे वापस गया, इससे दूर गया बी के पास, बी से जब इसको देखा तो 30 डिग्री के कोण बनाया, तो आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी चली गई, तो आरंभिक बिंदु से दो यूनिट दूरी चली चली गई, तो दो यूनिट का वैल्यू निकाले तो यहाँ पे आंसर देखने को मिला कितना, चौबीस रूट थ्री देखने को मिला। अगले सवाल की अगर बात करते हैं तो जेरेमी अपने पिता से 26 वर्ष छोटा है, है ना। जेरेमी जो है अपने फादर से कितना 26 वर्ष छोटा है, अगर ये x है तो ये x माइनस कितना है 26 होगा। ये प्रेजेंट की बात किया गया, लेकिन आगे पढ़ो, आगे पढ़ने के बाद पता चला कि वर्तमान से आठ वर्ष बाद उसके पिता की उम्र उसके स्वयं की उम्र के दुगने से दो वर्ष कम है। मतलब कह रहा है कि आठ वर्ष बाद, आठ वर्ष बाद, तो आठ वर्ष बाद की अगर बात करें तो ये x प्लस आठ और ये आठ साल की बात करें तो x माइनस छब्बीस है ना, उम्र की दुगने से, स्वयं की उम्र के दुगने से, तो इसके दुगने से दो कम है, क्या किसका, फादर के आठ साल के बाद का एज। तो यहां से आप क्या निकाल दोगे, x का मान निकाल दोगे, तो टू एक्स छब्बीस दूनी बावन और बावन ये माइनस बावन और माइनस ये आ जाएगा आपका कितना चौवन, तो ये इधर आ गया तो माइनस एक्स और माइनस उधर चल गया तो आठ प्लस कितना आ गया चौवन, तो यहां से x का मान आ गया कितना सिक्सटी टू, x का मान आ गया कितना सिक्सटी टू आ गया, ठीक है। जब ये सिक्सटी टू आ गया तो यहां पूछ क्या रहा है, जेरेमी की वर्तमान आयु, तो जेरेमी की वर्तमान आयु की अगर बात करें है ना, तो जेरेमी की वर्तमान आयु x माइनस छब्बीस, यहाँ पे दिया है बासठ, बासठ में से छब्बीस चला गया तो ये आ गया, एक बार देख लो फिर से, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक, एक मिनट, हम्म, हम्म, हम्म।
जेरेमी अपने पिता से 26 वर्ष छोटा है। पूछ किसका रहा है? जेरेमी की वर्तमान। रुक जाओ रुक जाओ, थोड़ा सा रुक जाना, एक मिनट एक मिनट, छोड़ो यहाँ पे। जेरेमी पूछ रहा है इसलिए जेरेमी को हम एक्स मान लिए, डायरेक्ट एक्स का ही मान निकल जाएगा। एंड फादर का अगर पूछता तो फादर को एक्स मानते। दी एक्स है तो ये एक्स प्लस कितना आ जाएगा 26, क्योंकि ये 26 साल छोटा है तो हम कहेंगे कि ये 26 साल बड़ा है, ठीक है। इसका 8 साल के बाद तो x प्लस 26 और प्लस कितना 8 साल के बाद, और इसका 8 साल के बाद 8, इसके दुगने से 2 कम है। इसका जो 8 साल के बाद एज है, इसके 8 साल के बाद एज के दुगने से 2 कम है किसकी, पिता की एज। तो यहां से हम लोग क्या करेंगे, ये 2x आया और ये 16 आया और दो, सोलह आया और ये 2 है, यहां से x प्लस करेंगे तो ये आ गया कितना, 34 आ गया। x इधर आएगा तो ये x हो गया और 16 में से 2 गया यहाँ पे 14, 14 तो जाके घटेगा तो ये आपका 20 आ गया। मतलब x का जो एज आया, x मतलब ये जो आया है ये किसका आया है, जेरेमी का, जेरेमी का वर्तमान एज आया है। जेरेमी की वर्तमान आयु इस कितना है, 20 साल। कितना है भाई, 20 इसका सही आंसर होगा, 20 इसका सही आंसर होगा, ठीक है। 20 जेरेमी की वर्तमान आयु कितना होगा, 20 साल होगा। तो आप देख लेंगे शिवांगिनी कश्यप, आपने आठ लाख आठ रखा है, अठारह लिया है, लेकिन देखो अठारह नहीं होगा, कैलकुलेशंस भी सही है, आप देख लेंगे, ठीक है। कहाँ गलती किए हैं आप उस चीज को देख लेंगे, ठीक ना। इसको लास्ट में बताएंगे। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस समीकरण के मूल वास्तविक नहीं है? मूल वास्तविक नहीं है, इसका कहने का मतलब मूल वास्तविक नहीं होना चाहने, नहीं होने के लिए b square minus four A C, four A C नहीं होने के लिए मतलब ये जीरो से छोटा होना चाहिए, डिस्क्रिमिनेंट जो होना चाहिए वो जीरो से छोटा होना चाहिए। तो देखते हैं भाई जीरो से छोटा होने के लिए तो कौन सा ऑप्शंस आपके मैच करेंगे, इस बात को देखेंगे, चेक करते हैं। इसमें अगर चेक करते हैं तो ये आ गया चार चौक सोलह, ये चार चौक सोलह माइनस फोर, यहाँ पे कुछ नहीं तो वन है, फोर फोर और ए इंटू सी, तो करेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आपका जीरो से बड़ा हो जाएगा, तो ये इसका नहीं होगा, ठीक है, इसका नहीं होगा। अगर इसको चेक करते हैं तो चौदह का स्क्वायर करेंगे तो वन नाइन्टी सिक्स और माइनस फोर।
ये जीरो से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। अगर ये जीरो से छोटा हो गया, अगर ये जीरो से छोटा हो गया तो हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि ये जो संख्या होंगे, ये जो संख्या होंगे वो क्या होंगे। तो अगर यहाँ पे आ, करते हैं नौ चौक छत्तीस गुना छः करेंगे तो ये आपका आ गया दो सौ सोलह और ये वन नाइन्टी सिक्स। ये जीरो से छोटा है कि नहीं है देख लो, तो ये माइनस में आएगा, ये वैल्यू माइनस में आएगा, मतलब ये जीरो से छोटा होगा। और जब ये जीरो से छोटा होगा तो हम कहेंगे कि इसका मूल जो है, मूल जो है वास्तविक नहीं होगा, अर्थात क्या होगा, काल्पनिक होगा। ठीक है, अर्थात क्या होगा, काल्पनिक होगा। ऑप्शन नंबर क्या हुआ, C is the right answer. आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा कि जीरो से छोटा होना होना चाहिए, तो वास्तविक मूल मूल नहीं होना चाहिए। तो वास्तविक मूल नहीं होने के लिए बीच डिस्क्रिमिनेंट जो होना चाहिए वो जीरो से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। ठीक है, छोटा होना चाहिए। अगली अगर बात करें तो यहाँ पे पूरे पे रेकरिंग, ये एट और टू पे रेकरिंग लगा हुआ है, तो हम जानते हैं कि एटी वन एट टू, ये वन एट टू है रेकरिंग जिस पे नहीं है तो उसको घटा देते हैं, और जितने पे रेकरिंग है उतना नौ, और जिस पे रेकरिंग नहीं है उतना जीरो लिखते हैं। तो ये आ गया एक सौ इक्यासी और ये आ गया नौ नौ zero. Option number A, option number A. ठीक है, यहाँ पे बारंबारता की अगर मैं बात करूं तो बारंबारता की अगर बात करें तो यहाँ पे एक बात करो, देखो यहाँ पे अगर सभी को जोड़ते हैं चार सात सात चार ग्यारह, ये टोटल आ गया, ये एन है, ये टोटल संख्या आ गया कितना, उन्नीस आ गया, टोटल संख्या उन्नीस आया। अगर यहाँ पे हम इसको जोड़ते हैं, देखो यहाँ पे ये चार था तो चार और सात कितना हो गया, ग्यारह हो गया, और ग्यारह और दो कितना हो गया, ग्यारह दो तेरह, और तेरह और छह कितना हो गया, ये अठारह। ठीक है, अब एक बात समझिएगा, यहाँ पे एक बात समझिएगा, एक बात समझिए कि यहाँ पे एन का जो मान आया है ये आया है इतना। तो माध्यिका की मत, माध्यिका को निकालने की अगर बात करें तो माध्यिका जो होगा, इस बात को थोड़ा सा ध्यान देना, जिक्र करना कि माध्यिका जो होता है मेरे भाई, माध्यिका जो होता है इस बात को समझेंगे, ये होता है एन, ये अगर ऑड है, ऑड है तो यहाँ पे एन प्लस वन का आधा होगा। तो यहाँ पे एन का वैल्यू आया उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, बीस को जब आधा करेंगे है ना, तो ये आ जाएगा दसवां टर्म, है ना, ये क्या आ जाएगा दसवां।
तो दसवां जो यहाँ पे दसवां जो होगा, एक बात बताइए, चार के बाद ग्यारहवां आया है तो चार के बाद ये टर्म आएगा, तो चार के बाद जो भी होगा चौथा तक टर्म आपका ये वाला हो जाएगा, लेकिन चौथा के बाद ग्यारहवां टर्म तक, पांचवा छठा सातवां आठवां नौवां दसवां ग्यारहवां तक तो ये वाला आएगा। तो इसका जो अंक है वो कितना है, चालीस है। तो आंसर आ गया कितना, फोर्टी इसका सही आंसर होगा, फोर्टी इसका सही आंसर होगा। ये दसवां टर्म आया तो चार के बाद देखने को मिला, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इसको निकाले चार ग्यारह तेरह, तो यहाँ पे देखा कि दसवां के बाद जो आएगा पांचवा छठा सातवां इसी में आएगा ग्यारह तक, फिर ग्यारह के बाद जो आएगा इसमें आएगा और तेरह के बाद जो आएगा इसमें आएगा। तो ग्यारहवां दसवां टर्म आया तो दसवां टर्म इसमें मौजूद है, तो इसका वैल्यू आ गया कितना, फोर्टी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, बहुत बेहतरीन बेहतरीन सवाल दिया गया है। इस अगले सवाल को देखना, सुरभि ने तीन योजनाएं ए बी सी में कुल मिलाकर इतना रुपया इन्वेस्ट किया, तो कुल मिलाकर इतना इन्वेस्ट किया है सैंतालीस हजार सात सौ चार इन्वेस्ट चालीस इन्वेस्ट किया है। देखो यहाँ पे क्या बोला है कि ए का दसवां परसेंट, ए का दसवां परसेंट कितने सालों के लिए भाई, देखो एक मूलधन अपना लिया, ये मान लेते हैं ये पूरा मूलधन था ए ही, और 10 परसेंट की दर से तीन सालों में तो 10 या 30 परसेंट ब्याज मिलेगा इसको ए पर। फिर अगर बी की योजना की बात करें तो बी पर कितना मिलेगा, तो नौ चौक छत्तीस परसेंट मिलेगा इसको ब्याज। फिर सी की अगर बात करते हैं तो सी को कितना मिलता है, आठ पंचे चालीस परसेंट मिलेगा मेरे भाई, और ये दोनों बराबर हो जाएगा। तो यहां से एक बात समझिए, कह रहा है कि यहाँ पे साधारण ब्याज समान राशि मिलता है, इससे भी इससे भी इससे भी साधारण ब्याज आपका समान मिलता है। तो यहां से अगर काटने को मिला तो यहाँ पे पंद्रह और ये अट्ठारह और ये आपका हो जाएगा कितना, बीस। ठीक है, पंद्रह अठारह बीस यहां से हम लोग ये कर लिए, कोई दिक्कत यहां तक? ठीक है, अब यहां देखो तो यहां से अब देखने को मिला है, तो यहां पे क्या करेंगे, ए का रेशियो निकालना है और बी का रेशियो निकालना है और सी का रेशियो निकालना है। ए और बी का रेशियो कैसे निकलता है मेरे भाई, इस बात को ध्यान रखना। अगर ए को निकालना, जब इस तरीके से मल्टीप्लाई में और बराबर के चिन्ह में दिया होता है तो ए का निकालना, ए को छोड़ देना, बी का गुणांक और सी के गुणांक को मल्टीप्लाई कर देना है, तो 18 गुना 20 लिख दिए यहाँ पे, कट जाएगा बाद। फिर इसको बी को निकालना है तो बी को इग्नोर करेंगे और ए और सी का जो मल्टीप्लाई है 20 इंटू पंद्रह इसका रेशियो हो जाएगा। अगर सी का निकालना है, अगर ये बराबर के चिन्ह में सिंबल में दिया हुआ है तो, और गुणांक में है तो सी को निकालना है तो 18 गुना कितना करेंगे, 15 करेंगे। तो यहां से देखिए पांच से काटेंगे पांच दिया, पांच से काटेंगे पांच दिया और ये चार। देखिए तीन से काटें, तीन इकाई तीन इकाई, तीन छक अठारह, ठीक है। देखिए यहां से कटेगा, यहां से कटेगा, दो से तीन दूनी दस दूनी और ये कटेगा नौ, यहां आ गया नौ रेशियो और यहां आ गया दस और यहां आ गया कितना बारह। तो यहां से देखने को मिला कि ये जो A B C, A B C को हम क्या माने हुए हैं, ए बी सी को मूलधन माने हुए, और मूलधन का यहाँ पे रेशियो देखा गया बारह दस नौ आया, तो बारह दस आपका हो जाएगा बाईस और बाईस और नौ हो जाएगा कितना इकतीस, और यही इकतीस यूनिट बराबर दे रखा है कितना, यही इकतीस यूनिट बराबर दे रखा है कितना सैंतालीस हजार इतना दे रखा है। तो निकालना किसको है मेरे भाई, निकालना किसको है, इस चीजों को देखना, निकालना किसको है, तो निकालना है आपको कह रहा है कि योजना सी और योजना ए में निवेश की गई राशि का अंतर निकालना है। तो सी में नौ है और ए में आपका इतना है, तो ये दोनों का अंतर निकालना है। तो यहाँ पे तीन गुना कर देंगे, तो तीन गुना करेंगे तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो आप इसको सॉल्व कर लेना मेरे भाई। तो ये सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा उसमें आप देख लेना, तो ये आंसर आएगा, तो आप सॉल्व कर लेंगे इसको, ठीक है। ये सॉल्व करने का आपका काम है, आप इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे और अगले सवाल को हम लोग देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे बोला है धातु का एक आयताकार चादर है, धातु का एक आयताकार चादर था जो दिया हुआ है ये 28 और ये दिया हुआ है 16। क्या किया गया है यहाँ इस बात को, आयाम वाली है मतलब ये भुजा वाली, क्या किया गया है इस बात को सुन सुनना, इसके हर कोने पर एक वर्ग प्रकार इस प्रकार काटा गया है कि एक खुला बॉक्स बनाया जा सके, है ना, काटा। यदि वर्ग की लंबाई तीन मीटर है, मतलब क्या किया गया है, यहां से तीन और यहां से तीन, इस तरीके से आपको क्या किया, कट कर दिया गया। फिर इसी तरीके से यहां पे कट किया गया, इसी तरीके से यहां पे कट किया गया और इसी तरीके से यहां पे कट किया गया। अब ये कट करने के बाद क्या किया, कट करने के बाद क्या किया, ये कट हो गया है ना, ये कट हो गया। और कट करने के बाद इसको क्या किया है देख लो, ये कट हो गया। इसको कट करने के बाद ये आपका तीन था और ये भी तीन था। इसको कट करने के बाद फोल्ड किया गया, इसी को फोल्ड किया गया, इसी को फोल्ड किया गया, ठीक है। ये कट करने के बाद इसी को फोल्ड किया तो हाइट आपका कितना हो जाएगा, तो हाइट आपका तीन हो जाएगा, क्योंकि ये कट किया तो इसी को फोल्ड किया, इसी को फोल्ड किया, इसी को फोल्ड किया और एक बक्सा बना दिया। तो यहाँ पे बक्सा जो बनेगा ये आयताकार, ये घनवाकार बक्सा बनेगा, है ना, ये एक घनाभ बन जाएगा। तो इस घनाभ का आयतन निकालना है, तो घनाभ का वॉल्यूम अगर निकालना है तो वॉल्यूम होता है, आप जानते होंगे L into B into H. तो L का मान 28 है, B का मान 16 है और इसका मान 3 है। तो यहाँ से आप आंसर निकाल दो मेरे भाई कि आंसर कितना आएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। हाइट आपका 3 आ जाएगा, ठीक है ना। एक मिनट, यहाँ पे एक मिनट, एक मिनट कम हो जाएगा, चौड़ाई इसका हो जाएगा कितना, और इधर से भी फॉल्ट होगा, सॉरी सॉरी सॉरी, इधर से भी ये फॉल्ट होगा। तो यहाँ पे एक बात समझिए, ये टोटल लेंथ यहाँ से यहाँ पे 16 था, लेकिन यहाँ से ही फॉल्ट हुआ, ही कट गया, तो यहीं पे यही लेंथ आपका बनेगा, तो यही लेंथ, तो 16 में से 3, इधर भी 3 माइनस होगा, इधर भी 3 माइनस होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, 16 में से 3 माइनस हो गया, मतलब ये कितना बच गया 16, क्योंकि आपका जो बनेगा ये फॉल्ट यहाँ से होगा, ये फॉल्ट यहाँ से होगा, और इस तरीके से यहाँ पे फॉल्ट होगा, तो आपकी चौड़ाई तो इतना ही रहेगा। तो ये 28 था, तो यहाँ से इधर 3 कम कर दीजिए और फिर इधर 3 कम कर दीजिए, तो ये जो लेंथ होगा, तो ये लेंथ कितना होगा, तो 6 कम हो गया, मतलब ये 22 हो गया। तो यहाँ से लेंथ आपका कितना हो गया 22, और ये 16 में से यहाँ क्या बचा 10, और हाइट कितना हो गया 3, ठीक है। तो ये आ गया कितना, ठीक है, ये बी इसका आंसर हो जाएगा, बी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। 22 गुना 10 गुना 3, ठीक है, 660 इसका आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे भी 3 कम हुआ, यहाँ पे भी 3 कम हुआ, तो लेंथ आपके पास बचा कितना है, 16 में 10 ही लेंथ बचा हुआ चौड़ाई, और यहाँ इसका जो लंबाई है टोटल आपका 28 था, 3 इधर से कट हो गया, 3 इधर से कट गया, फोल्ड हुआ है, तो यहाँ पे भी लेंथ आपका कितना बच गया 22, तो यहाँ पे एल बचा है आपका 22 और बी बचा है कितना 16, तो गुणा कर देंगे, ठीक है शिवांगनी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां देखिए क्या बोला गया है, किसी प्रायोगिक क्षेत्र में एक निश्चित जीवाणु की संख्या पहले वर्ष में 10% बढ़ा, तो मान लेते हैं कि यहाँ पे x था, पहले परसेंट पहले साल 10% बढ़ा, तो 10% बढ़ा, इसका मतलब कितना हुआ कि 110 बटा कितना 100। दूसरे साल दूसरे वर्ष में 8% बढ़ा, तो दूसरे वर्ष में 8% बढ़ा, तो 108 बटा कितना हो गया 100। और तीसरे वर्ष 10% घट गया, मतलब ये 90 बटा कितना 100।
तो पहले साल बढ़ा, दूस, पहले दूसरे साल भी बढ़ा, तीसरे साल घट गया, तो उस प्रयोग क्षेत्र में जीवाणु की संख्या अब इतना रह जाता है वर्तमान में तो इक्कीस हजार तीन सौ चौरासी रह जाता है, ठीक है। तो यहां से जीरो से जीरो कट गया, ठीक है मेरे भाई, तो जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, और ये कट गया आपका 198 में, और ये कट गया आपका 9 से 9 दुनिया अठारह, 9 दुनिया अठारह, और ये कट गया आपका कितना, दो बार में। तो x का जो मान आएगा, x का मान आएगा दो पर कितना, दो जीरो दो जीरो कितना, चार जीरो, आंसर आ गया, मतलब option number A, option number A, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए शिवांगनी कश्यप का आ रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां बोला गया है दो संख्या x और y, दो संख्या x और y, दो संख्या x और y, z का क्रमशः, z का, तो z का अगर 18% ये 100 है तो z का 18% कितना होगा, 18, और 30% क्रमशः कहने का मतलब हुआ एक्स वाई, 30% इसका 30% है तो ये 30 हो गया। तो एक बात बताइए, तो संख्या y, संख्या y संख्या x की कितनी प्रतिशत है, कंपेरिजन किससे किया है, x से किया है, तो x 18, कौन कंपेरिजन हो रहा है, टी वाई कंपेरिजन हो रहा है, तो ये ऊपर, तो ये आंसर आ गया इस तरीके, ठीक है। तो ये लगभग लगभग आंसर आएगा, इसको काट दो, छह पंचे तीस, छह तिया अठारह, तो पांच सौ बटा तीन परसेंट। तो लगभग यहाँ पूछ रहा है, देखिए निकटतम पूर्णांक मान शुद्ध पूछ रहा है, तो लगभग आपका आंसर आ जाएगा। इसका कटेगा one six, one sixty six point six six percent से कटेगा, लेकिन लगभग पूछा है तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। इस सवाल को देखो, यहां पे बोला गया तीन साझेदार एबीसी, तीन साझेदार एबीसी है, इतना रुपया इसमें आपस में इस प्रकार बांटने को है, मतलब एबीसी में बाईस हजार, दो लाख इक्कीस हजार, दो लाख इक्कीस हजार को बांटना है एबीसी में। कर यदि एबीसी को प्राप्त धनराशि में से, है ना, दो हजार, तीन हजार, चार हजार निकाल दिया जाता है, तो दो हजार, तीन हजार, चार हजार कितना हुआ, नौ हजार हुआ। तो नौ हजार जब निकाल लिया तो इस इसमें बचा कितना मेरे भाई, तो बचा यहां पे देखने को मिला कि ये आपका बचा दो लाख, दो लाख बारह हजार, मतलब ये आपका शेष बचा दो लाख बारह हजार। अब इसी को डिस्ट्रीब्यूशन किया है, इसी को डिस्ट्रीब्यूशन किया है मेरे भाई ग्यारह अठारह चौबीस में, किसमें, इसी को डिस्ट्रीब्यूशन किया, निकालने के बाद इसको डिस्ट्रीब्यूशन किया है, और डिस्ट्रीब्यूशन जब किया है तो इसको देखा गया कि इसका अनुपात इतना था डिस्ट्रीब्यूशन करने के बाद। तो यहां पे अगर इसको जोड़ने की अगर बात किया जाए तो सभी को अगर जोड़ दिया जाए तो ये आ जाता है आपका आठ चार बारह एक तेरह और ये तिरपन, और यही तिरपन जो होंगे तो ये आपके इतना के यूनिट के बराबर होंगे, क्योंकि तिरपन जो है ये क्या है, इतना निकालने के बाद जो बचा उसी को धन को बांटा है, तो ये तिरपन यूनिट बराबर इतना आ जाएगा। निकालना किसको है, बी ने कितनी धनराशि प्राप्त किया है, तो बी ने आपका 18 धनराशि प्राप्त किया है, ठीक है, 18 धनराशि प्राप्त किया है। इस तरीके से आप, सॉरी 18 आया है, लेकिन लेकिन बी का हिस्सा कितना निकाला गया था, तो बी का हिस्सा 3000 निकाला गया था, 3000 निकाल लिया तो, तो बी का हिस्सा और भी तो होगा, तो ये 3000 ऐड हो जाएगा, ये 3000 ऐड हो जाएगा। तो यहां से आप सॉल्यूशंस करेंगे तो तिरपन से ये कट गया कितना बार में, चार बार में, चार हजार आठ चौक अठारह चौक बहत्तर और तीन हजार ये हो गया कितना, पचहत्तर हजार आ गया। आंसर आपका ए इसका सही आंसर होगा, seventy five thousand is the right answer. Santosh बहत्तर हजार नहीं होगा, क्योंकि ये जो रिट, ये जो आपको दिया था ये क्या किया, निकाल लिया था, ये हिस्सा बी का ही था, बी में से तीन हजार निकाल लिया था, तो इसका मूल जो पैसा होगा वो धनराशि कितना होना चाहिए, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये तीन हजार ऐड हो जाएगा। अगर एक का पूछता तो ग्यारह गुना करते, लेकिन इसके साथ कितना जोड़ते, तो दो हजार जोड़ते, तो ये आंसर आ जाता मेरे भाई, ये आंसर आ जाता। ये सिंपल सी बात है कि कक्षा में दो बैग ए और बी है, बैच ए में बैच दो बैच है, बैच ए और बी में, तो ए में आपका चौवालीस छात्र है, तो चौवालीस छात्र है और बी में कितना, छप्पन छात्र है। तो यदि बैच ए का औसत है किलोग्राम 43 प्लस और बी की औसत भार देखा गया कितना है 39, अगर जब यहां पे एवरेज निकालना है तो संख्या 44 और ये 100 आ गया, ठीक है, संख्या 44 और कितना आ गया, इतना आ गया, ठीक है मेरे भाई। अगर इसको गुना करते हैं तो चार तिया बारह, चार तिया बारह, चार तिया बारह, एक तेरह, चार चौक सोलह और चार चौक सोलह, एक छिहत्तर, तो ये आ गया एट नाइन टू प्लस, है ना, एट नाइन टू प्लस। अगर ये छप्पन को चार से गुना कर दिया जाता है तो चौबीस, चौबीस नौ चौक चौवन, इक्कीस, पाँच तिया पंद्रह, इक्कीस सौ आपका चौरासी आ जाता है ये टोटल, और बटा कितना हो गया, ये सौ हो गया, ठीक है। तो इसको सभी को जोड़ा जाए तो ये छः, ठीक है, नौ आठ सत्रह, तो ये आ जाएगा चालीस सौ छिहत्तर, और इसको जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा चालीस point seven six is the right answer, option number B, option number B, इसको भी देख लेंगे, ऑप्शन नंबर बी। ये आपका एवरेज का सवाल था, ठीक है, ये भी बहुत बेहतरीन था। अगला सवाल देखने को मिल।
यहां पे देखिए सवाल को कह रहा है कि ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर किए जाने पर किसी निश्चित धनराशि पर दो पूर्णांक दो बटा तीन वर्ष के लिए पंद्रह परसेंट वार्षिक दर पर चक्रवृद्धि ब्याज इतना आता है। तो एक बात बताइए, रेट आपका कितना दिया है? पंद्रह परसेंट, और रेट जब पंद्रह परसेंट दिया है तो इसको लिख सकते हैं तीन बटा बीस, मतलब मूलधन आपका बीस था, हो गया कितना, तीन ब्याज दिया तो ये हो गया तेईस। ये अमाउंट चक्रवृद्धि ब्याज का, चक्रवृद्धि ब्याज को अगर बनाना है तो रेशियो से बेहतर कोई मेथड नहीं होता है। तो ये बीस है तो ये हो गया कितना, तेईस। दो साल तो पूरा पूरी था, लेकिन एक बात बताओ, अगर ये तीन साल होता तो हम बीस तेईस और लिखते, लेकिन ये दो बटा तीन साल है, मतलब एक वर्ष की अगर बात करें तो एक वर्ष में रेट आपका पंद्रह है, तो दो बटा तीन वर्ष में कितना रेट हो जाएगा, इसकी अगर इसको निकाल लेते हैं तो ये आ गया दो बटा तीन, गुना कर देंगे तो ये आ गया पांच, मतलब ये आ गया दस परसेंट। दस परसेंट कहने का मतलब एक बटा दस, मतलब ये दो बटा तीन साल में दो बटा तीन जो साल है ये पूरा पूरी होता तो बीस तेईस हो जाता, लेकिन ये पूरा पूरी नहीं है, मतलब दो बटा तीन साल की अगर बात किया गया है, मतलब ये आपका आ, ये आठ आठ महीने का है, तो आठ महीने में दस परसेंट ही इन दस परसेंट ही आपका लगेगा, तो दस परसेंट को दस से कितना, ग्यारह, वहां पे हम निकाल दिए, इस बात को ध्यान रखना, वहां पे हमने निकाल के रखा है, ठीक है। तो यहां से जब गुना करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, चार हजार, और ये गुना करेंगे तो तेईस गुना तेईस हो जाएगा पांच सौ उनतीस, ठीक है। तेईस गुना तेईस पांच सौ उनतीस गुना ग्यारह करेंगे तो ये आपका आ जाएगा इतना। तो यहां पे देखिए ये आपका जो ब्याज है ये चक्रवृद्धि ब्याज है, तो यहां पे देखिए चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिल रहा है, तो 18 और 19 चक्रवृद्धि ब्याज मिला, इतना यूनिट बराबर दे रखा है कितना, और निकालना किसको है, मूलधन निकालना है, तो मूलधन आपका यहाँ पे कितना है, तो यहाँ पे देखिए मूलधन आपका पूर्ण संख्या में, मतलब ये कटेगा तो अठारह पच्चे नब्बे और उन्नीस पंचे पंचानवे, तो ये पांच बार में कट गया, तो पांच चौक बीस, मतलब यहाँ पे आपको देखने को मिला कि बीस हजार इसका सही आंसर है, बीस हजार इसका सही आंसर है, ठीक है, बीस हजार इसका सही आंसर है, मतलब पैंतीस का आपका ए आ रहा है। बहुत बढ़िया शिवांगनी, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ये सवाल थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, इस सवाल को देखो, कैलकुलेटिव है। करा एक नाव 45 मिनट में जल प्रवाह के विपरीत दिशा, जल प्रवाह के विपरीत दिशा, विपरीत दिशा में, तो जल प्रवाह के जब विपरीत दिशा में जाएगा पांच किलोमीटर, तो एक बात बताइए पांच किलोमीटर विपरीत दिशा में जाएगा तो अपोजिट डायरेक्शन में नाव की चाल एक्स है और धारा की चाल वाई है, तो घट जाएगा। फिर जल प्रवाह के दिशा में साढ़े सात किलोमीटर मतलब सात पॉइंट फाइव किलोमीटर अगर चलेगा दिशा में तो ये जुट जाएगा और समय लेगा कितना, 45 मिनट। 45 के कहने का मतलब 15 तिया 45 और 15 चौका 60, ये घंटा में आ गया, क्योंकि 45 बटा अगर 60 इसको घंटा में चेंज करें, 60 से डिवाइड करेंगे तो ये तीन बटा चार आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से एक काम करते हैं, यहाँ पे हम दुगना गुना कर देते हैं। क्यों दुगना गुना किए, क्योंकि ये पॉइंट में था, ये पॉइंट खत्म हो जाएंगे तो ये आ जाएगा दस बटा, छोड़िए नहीं गुना करेंगे, जल प्रवाह की दिशा में नहीं गुना करना ही पड़ेगा क्योंकि जल प्रवाह ठीक है, रहने दो, इसको करना ही पड़ेगा। X माइनस वाई और ये आ गया कितना, पंद्रह एक्स प्लस वाई और ये आ गया थ्री बाय टू, क्योंकि टू टू कट जाएगा। तो चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, दोनों बात क्या है, बराबर है, दोनों बात क्या है, बराबर है। अब आगे बात करो, यहाँ पे अगली बात करो कि 25 मिनट में जल प्रवाह की दिशा में, जल प्रवाह की दिशा में मतलब ये डाउन स्ट्रीम ये लिख रहे हैं तो अप स्ट्रीम ये लिख रहे हैं, तो डाउन स्ट्रीम के नीचे डाउन स्ट्रीम लिखो, मतलब जल की दिशा में, तो जल की दिशा में मतलब ये पांच बटा कितना, जल प्रवाह की दिशा में पांच किलोमीटर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा कितना, इसके ढाई किलोमीटर, और यहाँ क्या आ जाएगा एक्स माइनस वाई। तो ये समय कितना लग रहा है, पच्चीस, पाँच और ये बारह पंचे, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक देख लो, ठीक है। अब देखो यहां से अब क्या कर सकते हैं, हमको चाहिए देखिए जल प्रवाह के विपरीत दिशा में बारह किलोमीटर, तो ये बारह किलोमीटर x माइनस वाई, अगर x माइनस वाई का मान निकल जाता है तो हम x वाई का मान यहाँ रख देंगे तो आंसर आपके मिनट में आ जाएगा या घंटा में जो भी आएगा आ जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे हमको निकालना है तो ये वाला हम लोग क्या करते हैं, इसको तीन से गुना करते हैं। देखिए पे इसको अगर हम तीन से गुना करते हैं ये भी तीन से गुना होगा, ये भी तीन से गुना होगा। तो यहाँ पे देखिए पांच तिया पंद्रह, पांच तिया पंद्रह, ये कट जाएगा, ये घट जाएगा। एक मिनट एक मिनट काटना है।
चलिए रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये कट गया, माइनस माइनस, ये आपका हो गया कितना, चार। तो यहां से देखने को मिला, एक मिनट, यहाँ पे हमको x माइनस वाई का मान निकालता है, डायरेक्ट x माइनस वाई वाले को ही कट करते हैं, इसको छोड़ देते हैं, प्लस वाले को कट करते हैं, प्लस वाले को कट करना है, प्लस वाले को कट करना है, इसको क्या करना है आपको रखना है, तो यहाँ पे इसको बराबर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक काम करते हैं, यहाँ तीन गुना करेंगे, पाँच तिया पंद्रह, यहाँ भी तीन गुना करेंगे, यहाँ भी तीन गुना करेंगे, ठीक तो लिखे थे। ये वाला कट हो गया और ये आपका आ गया चार, तो तीन बटा चार, तीन बटा दो, और यहाँ से माइनस करेंगे तो ये पाँच बटा चार आया, तो इसका एलसीएम लेंगे तो ये चार आया, दो दूनी तो तीन दूनी छः, चार एक है तो ये पाँच, मतलब एक बटा कितना आया, चार आया। इस सॉल्यूशंस कर कर यहाँ पे देखने को मिला दस था, ये आपका आ गया कितना सेवन पॉइंट फाइव, तो ये आ गया आपका कितना सेवन पॉइंट फाइव, मतलब ये टू पॉइंट फाइव आया और ये x माइनस वाई आ गया। X माइनस वाई इधर सॉल्यूशन किए तो ये कितना है वन बाई फोर आया, तो यहां से देखने को मिला कि x माइनस वाई ये आ गया पच्चीस सौ का सौ, मतलब x माइनस वाई आ गया कितना दस, और ये दस आया, बस यहाँ पे दस रख देंगे तो बारह बटा दस अगर रखते हैं तो मिनट में निकालना, ये घंटा में आ जाएगा, तो मिनट में निकालने के लिए बारह बटा दस गुना साठ कर देंगे तो बारह छक बहत्तर ये आ जाएगा मिनट में, तो आंसर आ गया ऑप्शन ए। ये कैलकुलेटिव, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, तो इस कैलकुलेशन को आप देखना, थोड़ा सा कैलकुलेटिव, पर लिखने में जो समय लगेगा, लेकिन सॉल्व करने में ज्यादा समय इसमें नहीं लगेगा, सॉल्व करने में ज्यादा समय इसमें नहीं लगेगा। देखो यहाँ पे कह रहा है कुल बेचा गया कितना पचास हजार। ये इस टाइप के क्वेश्चंस में पूरा देखने की कोई जरूरत नहीं है। ये पचास हजार जो है ये पूरा बेचा गया, मतलब ये पूरा कहने का मतलब ये पूरा गोला, मतलब ये हंड्रेड परसेंट, तो ये हंड्रेड परसेंट यूनिट बराबर इतना। तो निकालना किसको है, देखो अनार और बेर, अनार और बेरी, तो अनार कहाँ पे है, अनार इतना परसेंट है तो इक्कीस पॉइंट जीरो सेवन परसेंट, और बेरी कितना है एट पॉइंट वन वन परसेंट, तो इसको घटा देंगे तो ये छह, और यहां से घटाएंगे तो ये नाइन, और ये आपका आ गया कितना आ, दस, दो और ये बाईस, मतलब आपको निकालना है बाईस पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट का वैल्यू निकालना है। तो ये आपका कट गया और ये बारह पंचे साठ, तो ग्यारह, तो देख लेना है कितना आ जाएगा मल्टीप्लाई करके, आप बता देना मेरे भाई ग्यारह हजार, क्योंकि ये पांच दूनी दस, बारह मतलब बाईस पंचे एक सौ दस, एक सौ दस से थोड़ा सा ज्यादा, तो एक ही ऑप्शन बी होंगे, तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। मतलब यहां देखिए बारह पंचे बाईस पंचे एक सौ दस, मतलब पॉइंट नाइन सिक्स है, थोड़ा सा एक सौ दस से ग्यारह, एक सौ दस से ज्यादा, तो यहाँ एक सौ दस से ज्यादा, मतलब ये आंसर एक ही ऑप्शन से एक सौ दस से ज्यादा, तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ गया, ठीक है मेरे भाई। तो इसमें ज्यादा समय लगने की बात नहीं है। अब देखो यहाँ पे n प्लस अठारह व्यक्ति, तो n प्लस अठारह व्यक्ति।
जिसमें से प्रत्येक हर दिन इतना घंटा काम करते हैं और 20 दिन प्रतिदिन काम करते हैं, तो वो 48% काम पूरा हुआ, 48% काम को पूरा किया। लेकिन फिर बोला कि अब यहां पे व्यक्ति क्या हुआ, n प्लस बारह, यदि उनमें प्रत्येक हर दिन 6.5 काम करके 30 दिनों में, 30 दिनों में ये तो ये 48% काम किया, तो जो बचा हुआ काम है ये करेगा, तो शेष काम, क्योंकि यहां देखो क्या बोला गया है शेष कार्य को, तो शेष कार्य मतलब 100% मानते हैं, तो 100% मानते हैं तो ये 56 हो गया। तो यहां से n का वैल्यू आप निकाल लो, तो पॉइंट हटेगा तो ये भी पॉइंट हटेगा, ठीक है, जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, तो ये आपका पच्चीस तिया पचहत्तर, एक मिनट, पंद्रह पचे पचहत्तर, तो ये तेरह पचे तीन से ये कटेगा, तो तीन से कटेगा, ये कितने बार में, पांच बार में, ठीक है, तो यहाँ पांच और यहाँ तेरह, ठीक है, तो यहाँ से आठ से काटेंगे तो ये आठ छह अड़तालीस, ये काटेंगे तो आठ सती कितना, छप्पन, ठीक है। तो यहाँ से एक बात समझो, एक बात समझो, इसको गुणा करेंगे, यहाँ से एक और देखिए दो है तो ये आपको तीन कट गया और कुछ कटेगा तो यहाँ से कट गया जाता है, ठीक है, काटे ना से देख लो फिर से, तो सात पचे पैंतीस, ये पैंतीस एन प्लस अठारह गुना पैंतीस, ठीक है, बराबर हो जाएगा थ्री तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस एन, ठीक है, उनतालीस एन, तो उनतालीस गुना यहाँ पे क्या करेंगे, बारह आ गया, तो ये आपका ये इधर आएगा तो माइनस आपका आ जाएगा कितना, फोर एन, और ये आपका करेंगे अठारह गुना पैंतीस करेंगे तो यहाँ पे देख लो गुना कर लो, तो यहाँ पे अगर उधर ले जाते हैं तो देख लो, पहले इसको गुना करो, बारह नंबर टोटल से एक सौ आठ, मतलब एक सौ आठ, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस और दस हो जाएगा कितना, छियालीस, और ये उधर जाएगा अठारह पच्चीस नब्बे, नौ, अठारह तिया चौवन, चौवन और नौ, तो ये तिरसठ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फोर एन, दस में से आठ गया दो, और यहाँ पे बचा है बारह, बारह में से छः गया ये छः, चार से तो कटेगा नहीं, कहीं पे कैलकुलेशंस मिस्टेक हुआ है क्या, बता दो।
हाँ देखिए यहाँ पे गलती कर दी थी, यहाँ पे 48 है तो यहाँ पे आपका बावन होना चाहिए, गलती वहां कर दिए। तो यहाँ पे देखो n प्लस अट्ठारह इतना, और ये आपका कितना है 20 दिन, तो ये 48% काम किया इक्वल टू, अब यहाँ पे n प्लस कितना आया 12, यहाँ पे और इंटू कितना 6.5 इंटू कितना 30 दिन बटा कितना, ये 48 था तो यहाँ बावन होना चाहिए, दोनों मिलकर 100% होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे हम छप्पन लिख दिए तो इसी वजह से कैलकुलेशन गलत हो गया था। पॉइंट हटाएंगे, पॉइंट हटाएंगे, ठीक है। तो ये देखो जीरो से कट गया जीरो, तेरह चौका बावन और तेरह पचे पैंसठ, देखो पांच तिया पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है, यहाँ तक ये पंद, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है, और ये कट जाएगा आपका बारह चौक अड़तालीस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फाइव एन और अठारह पचे नब्बे और ये कट गया आपका छह बार में, इक्वल टू सिक्स एन और बारह छक बहत्तर, यहाँ पे आ गया एन और ये उधर चल गया तो ये आ गया कितना पंद्रह, एन बराबर आ गया कितना फिफ्टीन, एन बराबर कितना आ गया पंद्रह छक बहत्तर अठारह, एन बराबर आ गया अठारह, ऑप्शन नंबर डी कैलकुलेटिव था, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर आ गया, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। हम लोग क्या गलती किए थे, यहाँ 48 था तो यहाँ 56 लिख दिए, जो कि 100% नहीं होता, तो यहाँ पे दिक्कत आ गया था, तो यहाँ पे कैलकुलेशन गलत हो गया था, ठीक है। अब एक बात बताइए, एक शंक्वाकार तंबू की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, ऊर्ध्वाधर आपका ऊंचाई 24 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे बोला गया कि एक शंक्वाकार ये दिया हुआ था, ये दिया था, इसकी हाइट बोला गया है, ये ऊंचाई आपका 24 है और हाइट आपका सेवन है, त्रिज्या सेवन है। तो यहां बोला गया है कि इसमें चावल के कितने बोरे खाली किया जा सकते हैं यदि प्रत्येक बोरे की चावल घेरा गया है कितना दो मीटर क्यूब। चावल प्रत्येक चावल में जो आ, चावल आटा हुआ है वो घेरता कितना है, दो मीटर क्यूब घेरता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका आयतन वन बाई थ्री।
बाईस बटा सात आर क्यू इंटू चौबीस। अब यहाँ पे बोरा इस पे खाली करते गया, करते करते गया, करते गया, तो इतना कितना बोरा खाली कर सकते हैं जो कि ये पूरे तंबू को क्या कर सके, कवर कर सके, पूरे तंबू इसको कवर कर सके। तो ये आपका उधर वॉल्यूम कितना है, टू, एक बोरा खाली करेगा तो इतना मीटर को कवर करेगा, दो मीटर क्यूब को कवर करेगा, तो इस तरह से कितना बोरा कवर करेगा, तो कितना बोरा खाली करेंगे तो एन बोरा का कवर खाली करेंगे। तो यहाँ से सात से सात कट गया और ये कट गया आठ और ये कट गया आपका चार बार में, ठीक है। सात से सात कट गया, तीन से आठ कट गया, ये काट दो ग्यारह से, ठीक है। तो यहाँ पे आठ सती छप्पन, तो ये आ गया इतना आंसर हो गया एन, एन बराबर कितना हो गया, तो इतना आंसर आ गया option number A, option number A, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक। यहाँ पे देखिए क्या कर सकते हैं, इसको दो भागों में तोड़ सकते हैं। यहाँ पे देखो दो भागों में तोड़ सकते हैं, एक तोड़ सकते हैं x cube plus one by x cube और एक तोड़ सकते हैं x cube minus one by x cube, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यू दिया हुआ है मेरे भाई, यहाँ पे वैल्यू दिया है x plus one by x two root two, तो यहाँ से एक्स क्यू का मान जो निकलेगा तो वो तो आप निकाल दोगे। क्या करोगे, वैल्यू का क्यूब करेंगे, क्यू आ गया, देखो यहाँ प्लस में और क्यू निकालना है तो वैल्यू का क्यू और प्लस में तो यहाँ पे तीन गुना वैल्यू घटा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका दो गुना दो गुना दो आठ, आठ दूनी सोलह, तो ये आ जाएगा सोलह रूट टू और ये आ, आ, आ जाएगा सिक्स रूट टू, मतलब ये दस रूट टू। जब यहां से अगर बात करें यहाँ पे माइनस में निकालना है तो ये वैल्यू अगर निगेटिव निकालना है तो निगेटिव निकालना है तो ये भी वैल्यू आपका निगेटिव होना चाहिए, ये आपका निगेटिव होना चाहिए। तो एक बात याद रखना मेरे भाई, एक बात याद रखना कि अगर अगर x plus one by x अगर k दिया है और माइनस में निकालना होता है तो k cube minus sorry minus निकालना है तो ये k का स्क्वायर और ये माइनस फोर करेंगे, ठीक है। अगर ये बात करना कि अगर ये यहाँ पे x minus one by x equal to k दिया हुआ है, अगर प्लस में निकालना है इसको तो यहाँ पे क्या करेंगे, k स्क्वायर प्लस फोर कर देंगे और रूट लगा देंगे तो ये आ जाएगा। तो यहाँ पे भी हम लोग वही काम करेंगे, ये वैल्यू दिया हुआ है टू रूट टू का होल स्क्वायर और माइनस में निकालना है तो माइनस फोर और पूरे पर रूट निकाल देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, दो दूनी चार, चार और चार दूनी आठ, दो चार हो जाएगा, तो चार दूनी आठ, आठ में से चार गया तो ये आ गया x minus one by x का वैल्यू कितना आ गया, x minus one by x का वैल्यू कितना आ गया, दो आ गया, ठीक है। जब दो आया तो यहां से देखिए, यहां से देखिए x minus one by x, x cube वाला निकाल लेते हैं माइनस वाला, तो दो का cube into three into two करेंगे तो ये आठ में से तो ये अभी आ गया दो, मतलब क्यू वाला का अगर वैल्यू निकालें तो ये आ गया इतना टेन रूट टू, और यहाँ पे क्यू वाला निकाले माइनस वाला में तो ये आ गया दो, तो दस दुना बीस रूट टू, मतलब ऑप्शन नंबर बीस रूट टू।
माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, सॉरी, तो आठ आठ छः चौदह, ये फोर्टीन हो जाएगा, ये फोर्टीन हो जाएगा, तो फोर्टीन हो जाएगा तो एक सौ चालीस रूट टू आएगा, एक सौ चालीस रूट टू सी आंसर आ जाएगा, ठीक है। अठारह से अगर कटता है तो ये संख्या जब अठारह से कटेगा तो अठारह से कटने का मतलब ये संख्या आपका नौ और दो और नौ से कटना चाहिए, तो दो और नौ से कटने का मतलब ये होना चाहिए, तो ये तो x का जो वैल्यू होगा दो से कटेगा मतलब इवन नंबर होगा। इवन नंबर कहने का मतलब या तो यहाँ पे दो या तो जीरो चार छः आठ रहेगा, यही रह सकता है। तो यहाँ पे नौ से पहले चेक कर लो, नौ से कटने का नियम को देखते हैं, अंकों का योग नौ से कट जाना चाहिए। तो देखिए कहाँ कहाँ से काट सकते हैं इसको, देखो सात दो नौ जोड़ के, छः तीन नौ जोड़ के, छः तीन नौ जोड़ दिए, सात दो नौ जोड़ दिए, और आठ और आठ ये आ गया सोलह, और नौ से कटने का मतलब यहाँ पे दो प्लस होना चाहिए, इसका कहने का मतलब x का मान दो होगा, मतलब x का मान दो डिसाइड हो गया, मतलब option number C, option number क्या आ गया, सी आ गया, ठीक है। यहां से देखिए थीटा बराबर जीरो रख देंगे तो थीटा बराबर जब जीरो डिग्री रखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा साइन जीरो बराबर जीरो और ये कॉस जीरो बराबर वन, ये जीरो ये वन, तो वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर, ये भी आंसर दो होगा, तो option number A, option number A आ गया, ठीक है। यहाँ पे एक सर्कल है, दो सर्कल है, दो सर्कल है, ठीक है, दो सर्कल है इस तरीके से, ठीक है। अब ये दो सर्कल दिया हुआ है, अब दो सर्कल दिया हुआ है तो यहां कह रहा है कि समान त्रिज्या है, त्रिज्या जो है यहां से मान लीजिए आपका ये है त्रिज्या, यहां से और यहां से समान है, मतलब ये छह और ये छह। अब यहां बोला गया P और Q जो है तो एक दूसरे को क्या कर रहा है, प्रतिच्छेद कर रहा है, एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है। P Q दस, एक बात समझिए, यहां सेंटर से जब इसकी जीवा पर खींचा जाएगा तो ये आपका लंब होता है और दो बराबर भाग में बांटेंगे, जीवा को दो बराबर भाग में बांटेगा, ये पांच हो जाएगा, तो ये पांच हो जाएगा। एक बात बताइए, ये छह ये पांच, तो ये वाला आपका जो वैल्यू होगा यहां से यहां तक की जो दूरी होगी तो ये कितना होगा, तो ये आपका छः छक छत्तीस, पाँच पच्चे पच्चीस, तो ये आपका ग्यारह होगा और ये भी आपका कितना होगा, ये भी रूट ग्यारह होगा। तो यहाँ से अगर ओ से ओ डैश निकालना है तो ओ से ओ डैश मतलब केंद्रों के बीच की दूरी निकालना है तो ये आ जाएगा रूट ग्यारह प्लस रूट ग्यारह, तो ये आ गया टू रूट ग्यारह centimetre, option number A, option number A, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है, समझे बात को, ऑप्शन नंबर क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। यहां बोला गया कि ए जो है, ए जो है अनुक्रमानुपाती है किसका, बी प्लस अठारह का। अब जानते हैं ये आपका रेशियो का क्वेश्चन है, तो यहां पे अनुक्रमानुपाती है तो इसके बदले में हम बराबर और के लिखते हैं, और के की अगर बात करें तो ये आ जाएगा ए बी वन प्लस अठारह, तो यहाँ पे ए वन बी वन ले सकते हैं, फिर ए टू बी टू ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आप क्योंकि यहाँ पे कांस्टेंट है, इस तरह से वैल्यू आपका बहुत सारे वैल्यू हो सकते हैं, ए बी प्लस बी, ए का वैल्यू दो लेंगे तो इस तरह से बहुत सारे वैल्यू हो सकते हैं, और इसलिए कांस्टेंट जो के है, के बराबर हम दो बार ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि अगर बी छत्तीस रखें तो बी अगर छत्तीस रखते हैं तो यहाँ पे बी छत्तीस रखते हैं, छत्तीस और अठारह हो जाएगा कितना, चौवन। तो ए वन का मान वहां क्या रखें, उसी टाइम ए का मान क्या रखेंगे, एक सौ आठ। फिर बोला गया है ए का मान ज्ञात करना है तो ए टू के बदले ए रख लेते हैं, बी जब कह रहा है अड़सठ है तो अड़सठ और अठारह, आठ आठ सोलह, और यहाँ पे छः एक सात एक, आठ छः एक सात, ठीक है। तो ये कट जाएगा आपका दो बार में, ए का मान आ जाएगा आठ दूनी आठ छः दूनी बारह और आठ दूनी सोलह एक, है ना। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, ए का मान ये आ जाएगा, ठीक है, देख लेना। यहां पे बोला गया कि एक व्यक्ति अपनी कार को 24 किलोमीटर तक 48 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है। 24 किलोमीटर कह रहा कि यहां पे 24 किलोमीटर गया और ये 48 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गया। फिर अगले बोला गया है कि अगला जो चला है वो 80 किलोमीटर चला है और समय लिया है कितना, 1.5 आवर। तो ये दूरी निकाल लो, तो ये दूरी तो हम जानते हैं कि ये दूरी आपका 24 है, तो ये दूरी निकाल लो, तो ये दूरी निकालेंगे तो यहां से क्या करेंगे, इसमें गुणा करेंगे, 15 गुना आठ बारह, एक सौ बीस, ये 120 किलोमीटर हुआ। तो एवरेज स्पीड की अगर बात करें तो एवरेज स्पीड होता है टोटल टाइम और टो, सॉरी टोटल डिस्टेंस और ये टोटल टाइम। तो टोटल डिस्टेंस की अगर बात करें तो 120 और 24, तो ये आ गया 144।
टोटल टाइम की अगर बात करें तो ये टाइम आपका समय कितना लगेगा, हाफ 0.5 आवर, और यहाँ समय लिया 1.5, तो 1.5 प्लस 0.5 करेंगे तो ये 144 और यहाँ पे आ गया 2, तो ये आ गया 72 kilometre per hour. Average speed निकाल लें तो ये आंसर आ गया 72। ठीक है शिवांगनी, ठीक है, आप लोग का आंसर आ गया है, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। चलिए आपका नंबर सवाल है 71। यहाँ पे भाग, भाग एक, एक एक प्रश्न का हल करते समय सुहास ने गलती से भाज्य के रूप में एक संख्या ले ली, ले ली जो मूल भाज्य से 10% कम था। उसने गलती से भाजक के रूप में एक संख्या भी ले ली जो मूल भाजक से 120% कम था। यदि भाग के मूल प्रश्न का सही भागफल 24 था और शेष इतना था तो आपको निकालना है। तो हम जानते हैं भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल जोड़ शेष होते हैं, शेषफल। हम लोग क्या करेंगे इस बात को देखना, हम क्या करते हैं कि एक भाज यहां लिया गलती से, तो मूल भाज मान लेते हैं कि मूल्य भाज क्या होगा, कुछ भाज मान लेते हैं, मूल्य भाज आपका डी है और मूल भाजक मान लेते हैं एक्स मान लिए, मूल भाजक एक्स मान लिए, ठीक है, मूल भाजक क्या मान लिए, एक्स मान लिए। अब यहां पे देखा गया, अगर यहां से देखने को मिला कि पहला स्क्रीन पहला अगर लेते हैं कि यहां पे बोला यदि भाग के मूल प्रश्न का सही भागफल 24 था, इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि ये अगर डी है तो भाजक आपका कितना है, एक्स माने है, भागफल क्या बोला गया 24 था और शेषफल कितना बोला 0, मतलब डी बराबर कितना हो जाएगा 24x हो जाएगा। ये, ये आपका सही वाला था, ये वाला टर्म जो बोला है सही वाला, मूल प्रश्न से सही भागफल, मूल जो था मूल वाले से आपका ये आ गया इतना। लेकिन गलती से क्या किया, तो गलती से क्या किया इस बात को देखना है मेरे भाई, गलती से ये किया क्या बताओ, तो यहां पे निकालना क्या है, भागफल कितना होगा। तो गलती से ये देखने को मिला कि अब क्या किया है कि डी को क्या किया 10% कम कर दिया, इसको कम किया है तो डी जो है वे 90 परसेंट हो जाएगा डी। और यहाँ पे देखना, देखने को मिला कि x को क्या किया है, मतलब ये मूल भाजक को क्या किया, 20 परसेंट कम कर दिया, मतलब x को कम कर दिया है कितना, 80 परसेंट। ठीक है, 80 परसेंट भाग को अगर कम कर दिया है तो यहाँ पे कुछ भागफल रहा होगा, तो उस भाग मान लेते हैं, यही भागफल ही मान लेते हैं, कुछ भागफल गुना रहा होगा, ठीक, और जीरो शेषफल आया होगा। चलिए देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहां से क्या करते हैं, 100 से 100 कट गया, ये से ये कट गया, तो यहाँ आ गया नाइन डी और ये आ गया एट एक्स और इंटू क्या आ गया भागफल। तो देखो एक काम करते हैं, डी का वैल्यू यहाँ कितना आ गया चौबीस एक्स, डी का वैल्यू कितना आ गया चौबीस, नाइन इंटू चौबीस एक्स और यहाँ एट एक्स इंटू, क्योंकि शेषफल जीरो था यहाँ पे बोला गया, ठीक है, शेषफल क्या बोला गया जीरो था। यहाँ से हम लोग क्या करें, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, आठ दिया चौबीस, तो ये आ गया कितना, तो यहाँ पे आ गया कितना नौ तिया सत्ताईस, ठीक, तो ऑप्शन तो दिया है, ये आपका सत्ताईस आंसर आ गया, ट्वेंटी सेवन, ये आंसर यहाँ तक आ गया, क्लियर है। तो यहाँ तक ये क्वेश्चंस आपके थे कंप्लीट हो गए। ये आपका टेक्नीशियन के क्वेश्चन थे, लगभग आपके पच्चीस छब्बीस सवाल रहते हैं टेक्नीशियन में, तो ये सारे सवाल आपके कंप्लीट हो गए, ठीक है।
सभी बच्चों को गुड इवनिंग। आ जाइए, हम लोग रीजनिंग के डिस्कशन को स्टार्ट कर रहे हैं। आइए बाबू देखिए, पहला क्वेश्चन जो है ना वो डाइस से दिया गया है। तो एक ही डाइस को कितनी बार घुमाया है? तो एक ही डाइस को दो बार घुमाया है। अब देखो दोनों में कितने एलिमेंट कॉमन है, तो अगर हम ध्यान से देखें यहाँ तो दोनों में एक ही एलिमेंट कॉमन है। वो एलिमेंट कॉमन कौन है? तो जी। तो डाइस के रूल क्या कहते हैं कि जब एक ही पासे को दो बार घुमाई जाए और दोनों बार में एक एलिमेंट को कॉमन बना दिया जाए तो जो भी एलिमेंट कॉमन है उसका अपोजिट वो होगा जो नहीं दिख रहा है। यानी हमें जी का अपोजिट वो ढूंढना है जो नहीं दिख रहा है। तो देख लो सी है बगल में, खत्म हो गए। डी कहीं भी नहीं दिख रहे थे, यानी बी नंबर जो हो गए ना यही आंसर हो गए। तो पहले वाले क्वेश्चंस यानी 20 नंबर क्वेश्चंस का आंसर हम किसको लगाएंगे? तो ऑप्शन नंबर बी को लगाएंगे। नेक्स्ट वन देखोगे, कहता है छह दोस्त हैं ए बी सी डी ई और एफ, एक वृत्ताकार क्षेत्र के चारों ओर केंद्र अभिमुख होकर बैठे हैं। तो मेरे दोस्त सबसे पहले क्या करना है ना कि इसमें एक सर्किल बनाने हैं, ठीक है।
और सर्किल पे कितने लोगों को बैठाने हैं तो छह लोगों को बैठाने हैं। तो सबसे पहले छह लोगों की व्यवस्था कर लो। अब जैसा कि क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग कही गई है कि सारे लोग का फेस जो होगा वो सेंटर को देख रहा होगा, इसका मतलब केंद्र की ओर मुख है, और केंद्र की ओर मुख है तो राइट हम लोग एंटी क्लॉकवाइज मूव करेंगे और लेफ्ट हम लोग क्लॉकवाइज मूव करेंगे। अब देख लो क्या कहता है, ए डी के विपरीत बैठा है, तो ए किसके विपरीत बैठा है, तो ए जो है ना वो डी के अपोजिट में बैठा है, जो ना तो ई ना ही एफ का निकटतम पड़ोसी है। तो जो का काम मेरे भाई होता है पीछे जाकर नजदीक वाले को पकड़ना, यानी जो के जगह पे हम अगर डी को रख दे तो लाइन स्पष्टता क्या बनेगा, डी ना तो ई ना ही एफ का पड़ोसी है, तो ना तो ई और एफ को हम डी के बगल में रख सकते हैं और ना ही हम लोग डी के बगल में ई और एफ को इस साइड रख सकते हैं। तो ये दो पोजीशन ई और एफ के लिए कैंसिल हो गए। अब देख लो क्या कहता है, ई और सी पड़ोसी हैं। अच्छा बताओ, ई और सी अगर पड़ोसी दिख रहे हैं तो सी को यहाँ ई को यहाँ रख सकते हो या सी को यहाँ ई को यहाँ रख सकते हो, दो दो कंडीशन बने। तो आप कोडिफिकेशन कर लो कि ई और सी क्या है सर, तो निकटतम पड़ोसी है। ई बी के बगल में नहीं बैठा। अब ई किसके बगल में नहीं बैठा है, तो ई कभी भी बी के बगल में नहीं बैठ सकता है, आप इसको भी कोडिफिकेशन में ले लो। ए बी के बाएं को दूसरे स्थान पे है, तो जहां भी बी होगा उसके दाएं नहीं उसके बाएं पहला नहीं दूसरा स्थान ए का होगा, यानी सी और ई जो निकटतम पड़ोसी होने वाले हैं अब इसी प्लेस पे हम रख सकते हैं। अब देख लो एफ भी यहाँ नहीं बैठ सकता है, तो हमने एफ को यहाँ कहा। अब कहता है कि सर बी और ई पड़ोसी नहीं है, तो बी और ई पड़ोसी नहीं है, यानी हमारे अरेंजमेंट जो है वो एक अटेम्प्ट में बन करके तैयार हो गए। प्रश्न देखो क्या पूछता है, ई के बाएं से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है। तो अगर हम ई की बात करते हैं तो ई सेंटर को फेस कर रखा है और सेंटर को फेस करेगा तो इसका राइट एंटी क्लॉकवाइज जाएगा और इसका लेफ्ट जो है ना वो क्लॉकवाइज जाएगा। तो ई के लेफ्ट में पहला और दूसरा पोजीशन डी के लिए है। अब डी देख लो किस ऑप्शन में है, तो डी को डी नंबर ऑप्शन में रखे गए हैं, तो आंसर हम लोग ऑप्शन नंबर डी को करेंगे क्वेश्चन नंबर 21 के लिए। नेक्स्ट वन देखोगे, देखिए इनइक्वालिटी के प्रश्न है और इनइक्वालिटी के प्रश्न में हम जानते हैं कि ग्रेटर ग्रेटर इक्वल और इक्वल रहने पे ग्रेटर स्ट्रांग, ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल रहने पे ग्रेटर स्ट्रांग, ग्रेटर और इक्वल रहने पे ग्रेटर स्ट्रांग, ग्रेटर इक्वल और इक्वल रहने पे greater equal strong. Same condition lesser के साथ चलता है, यानी लेसर लेसर इक्वल इक्वल रहने पे लेसर स्ट्रांग, लेसर और लेसर इक्वल रहने पे लेसर स्ट्रांग, लेसर और इक्वल रहने पर लेसर स्ट्रांग, लेसर इक्वल और इक्वल रहने पर लेसर इक्वल स्ट्रांग। ये वाली बात आपको याद होनी चाहिए। फिर हमने एक चीज बतलाया कि अगर दोनों एलिमेंट एक एलिमेंट के दोनों ओर मुख खुल जाए, चाहे मुख का नेचर कैसा भी क्यों ना हो, वो चाइना वॉल को क्रिएट करता है जिसको क्रॉस कर पाना संभव नहीं है। या किसी एलिमेंट के दोनों तरफ साइन का मुख अगर बंद हो जाता है तो हम इस वाले व्यवस्था को भी चाइना वॉल कहते हैं और इसको क्रॉस कर पाना संभव नहीं है। तो कभी भी बच्चों को इनइक्वालिटी बनाते समय इतनी बातों का मुख्य रूप से ध्यान देना होता है। अब ध्यान से देखो, टी का रिलेशन किसके साथ जोड़ना चाहता है, एन के साथ। तो टी से एन तक सफर तय करने के लिए हमें एम के ऊपर से गुजरना होगा और एम के दोनों साइड मुख जो है वो बंद है। तो हमने क्या बताया, जब एलिमेंट के दोनों साइड मुख बंद होगा तो हम उसको क्रॉस नहीं कर सकते हैं। तो टी एम तक तो आ सकता है लेकिन टी एम को क्रॉस करके एन तक नहीं जा सकता है, यानी पहला इक्वेशन हमारे लिए रॉन्ग हो गया। दूसरे इक्वेशन की बात करें, एम से किसको मिलवाना है, एल को। तो देख लो एम से एल तक आने के लिए लेसर लेसर इक्वल लेसर और लेसर में लेसर सबसे स्ट्रांग साइन होगा, यानी एम को लेसर होना होगा एल से, एम ऑलरेडी लेसर है एल से, यानी दूसरे नंबर ऑप्शंस को हम सही मानेंगे। तो आंसर क्या लगाओगे, तो केवल ऑप्शन बी को लगाओगे, यही इसके लिए पर्याप्त और सुटेबल आंसर होंगे। इस टाइप के क्वेश्चंस अब आपसे बनते होंगे क्योंकि ये सेटिंग अरेंजमेंट का लेवल वन है। देख लो क्या कहता है, सात मित्र है A B C D E F और जी, एक वृत्ताकार स्थित में केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। तो टोटल हमें ऐसी व्यवस्था करनी है जिसमें एक सर्किल हो, इस सर्किल पर सात लोग बैठे हों। इस सर्किल पे कितने लोग हों, सात लोग, और सभी के मुख कहाँ हो, तो सेंटर को फेस कर रहे हों, यानी केंद्र की ओर देख रहे हों। और जब केंद्र की ओर मुख दिखेगा तो हमें मालूम है राइट एंटी क्लॉकवाइज और लेफ्ट क्लॉकवाइज चलेंगे। अब देख लो क्या कहता है, एफ सी के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, यानी जहां भी सी बैठेगा इसके दाईं ओर बगल में किसको बैठाना है, एफ को। अब कहता है सी जी के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो सी किसके, तो जी जहां बैठेगा उसके दाएं को पहला नहीं दूसरा स्थान सी का होगा। फिर कहता है ई ए के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा। अब देख लो यहाँ पे बैठने के लिए बहुत सारे जगह हैं, हम ए को रखकर पहला दूसरा तीसरा ई रख सकते हैं, या ए को रख ए को रखकर पहला दूसरा तीसरा नहीं, ए को रखकर पहला दूसरा तीसरा ई रख सकते हैं, या ए को रखकर पहला दूसरा तीसरा नहीं रख सकते। तो ए के लिए कितने पोजीशन, तो एक यहाँ और एक यहाँ, दोनों में से कोई एक पोजीशन सही है और एक पोजीशन गलत है। तो कोडिफिकेशन कर लो कि ए के दाईं ओर तीसरे प्लेस पे हम किसको रख सकते हैं, तो ई को रख सकते हैं। अब देख लो क्या कहता है, बी डी और ई दोनों के बगल में बैठा है, तो बी एक ऐसा शख्स है जो डी और ई दोनों के बगल में बैठा है। क्लियर।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो चलिए अब हम लोग बैठाना इसको शुरू करते हैं। अब देख लो, अगर हमने ए को यहाँ जगह दिया तो ए के दाएं में तीसरा ई होगा, पहला दूसरा तीसरा। अगर हम ई को यहाँ जगह देते हैं तो क्या ई के बगल में हम बी को बैठा पाएंगे कभी भी? नहीं। इसका मतलब है कि तय हो गया कि सर ए को पोजीशन यहाँ दो और ए के राइट में पहला दूसरा तीसरा पोजीशन ई को आप यहाँ दो, और ई और डी के बीच में जब बी को बैठने कहा गया है तो आप बी को यहाँ रख लो और अपने अरेंजमेंट को क्या कर लो, तो कंप्लीट कर लो। गुड इवनिंग बाबू। अब देखिए क्या कहता है, ए सी के बाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, तो देख लो ए जो है ना वो सी के बिल्कुल लेफ्ट में बगल में बैठा है, यानी ये सत्य है। पूछ रहा है असत्य कौन है। बी जी के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, तो देख लो बी क्या जी के दाएं बगल में या बाएं बगल में है? नहीं बैठा है। इसका मतलब यही सत-, सत्य नहीं है। बी कभी भी जी के दाईं ओर बगल में नहीं बैठ सकता क्योंकि जी के दाईं ओर बगल में ए बैठा है। इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर बी जो है ना यही असत्य है। तो हमारे लिए आंसर भी ऑप्शन नंबर बी जाएगा, क्योंकि पूछा क्या गया था प्रश्न में, कौन जो है वो गलत है, तो बी नंबर ऑप्शन जो है ना वही गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करेंगे। देखिए इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, खास करके लॉजिकल रीजनिंग के, इस क्वेश्चंस में बेसिकली हम कहें तो दम नहीं होते हैं, बस कॉन्सेप्ट का गेम होता है। अगर कॉन्सेप्ट आपकी क्लियर है तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत आसानी से और शिद्दत के साथ सही कर सकते हो। ध्यान से समझोगे क्या है। एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने वित्तीय लेखा विवरण में कुछ गंभीर और महत्वपूर्ण गलतियां पाई। अब सोचिए एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, यानी अच्छी खासी बड़ी कंपनी हो, और उसमें वित्तीय लेखा यानी अकाउंट में कुछ ना कुछ गड़बड़ी आई है और ये महत्वपूर्ण गलतियां पाई गई हैं, बहुत ही सीरियस गलतियां पाई गई हैं। जैसा कि स्टेटमेंट में कहा गया कि एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के वित्तीय लेखा विवरण में कुछ गंभीर और महत्वपूर्ण गलतियां पाई गई है। अब जब समस्या आ गया है तो हम उसका समाधान कैसे करेंगे? तो देख लो यहाँ पे कार्यवाही दिया गया है समाधान के रूप में। हमारे पास दो समाधान दिए गए हैं, हमें तय करना होगा कि इस गलती को सॉर्ट आउट करने के लिए, इसका सुधार करने के लिए कौन सा समाधान जो है वो उपयुक्त है। तो कहता है उस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के खातों में गलतियों का मूल्य कारण खोजने और उपचारात्मक कार्यवाही का सुझाव देने के लिए विशेषज्ञों की एक टीम नियुक्त की जानी चाहिए। बिल्कुल हम ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि अगर एक प्राइवेट लिमिटेड वित्तीय लेखा विवरणों में गलती हो रहा है, यानी यह गलती किसी अकाउंटेंट के द्वारा ही हुआ है। अब अकाउंटेंट की गलती पकड़ने के लिए हमें उससे अच्छे अकाउंटेंट को हायर करना पड़ेगा, तभी वो उसकी गलतियों को पकड़ सकेगा, क्योंकि जो अकाउंटेंट इस कंपनी का होगा उससे वो गलतियां नहीं पकड़ी जा रही है। तो वही कहता है कि उस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के खाते में गलतियों का मूल कारण खोजने और उपचारात्मक कार्यवाही का सुझाव देने के लिए विशेषज्ञों की एक टीम नियुक्त की जानी चाहिए। बिल्कुल की जानी चाहिए।
इसमें सभी सम, सभी शामिल सभी कर्मचारियों की गहनता से जांच की जानी चाहिए। अब बताओ, मान लो हमने नियुक्त कर लिया, उसने ढूंढ के भी निकाल लिया कि भैया यहाँ पे त्रुटि आई थी, लेकिन हम अपने जो मुलाजिम थे जिनके जिनके कारण वो गलतियां हुई, अगर उनकी हम जांच ही नहीं करवाएं तो फिर क्या होगा, वो भी लोग सीरियस नहीं लेंगे। लेकिन एक बार अगर हम उनकी भी जांच करवा लिए जो जो इस अकाउंट की देखभाल करते थे, तो फिर वो कर्मचारी जो हैं वो आगे के समय में गलतियां नहीं करेंगे, एक्टिव हो जाएंगे। तो इसमें शामिल सभी कर्मचारियों की गहनता से जांच करनी चाहिए, ये भी एक्शन पर्याप्त है। यानी हम एक और दो दोनों के दोनों एक्शन ले सकते हैं। अब देख लो ऐसा एक्शन किसमें दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। तो इसके लिए परफेक्ट आंसर जो होगा मेरे भाई वो ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट वन चलते हैं। देख लो कहता है सर 2 फरवरी 2007 को शुक्रवार था, तो 2 फरवरी 2008 को कौन सा वर्ष हो, कौन सा सप्ताह का दिन होगा? तो हमेशा याद रखोगे यदि किसी साधारण वर्ष से, ऑर्डिनरी ईयर से सेम तिथि को अगर हम उसके अगले साल जाएं तो एक दिन की या दो दिन की बढ़त होगी। तो कब एक दिन की होगी और कब दो दिन की होगी? अगर हम साधारण वर्ष से लीप वर्ष में प्रवेश करते हैं और लीप वर्ष का 29 फरवरी काउंटेबल है, वो जुड़ जाएगा तो दो दिन की बढ़त होगी, और नहीं जुड़ेगा तो एक दिन की बढ़त होगी। ये बात याद रखना। अब देख लो 2 फरवरी 2007 को शुक्रवार था और हम 2 फरवरी 2008 को पहुंच रहे हैं, तो 2008 ऑलरेडी लीप ईयर है, लेकिन हम लोग 2 फरवरी को ही रुक गए हैं, 29 फरवरी से अभी मुलाकात नहीं हुई है। इसका मतलब हम उसको लीप ईयर के रूप में नहीं समझेंगे। तो हमारे पास यहाँ आंसर में कितने दिन की वृद्धि होनी चाहिए, तो एक दिन की वृद्धि होनी चाहिए, यानी फ्राइडे में एक दिन अगर जोड़ दोगे तो आपके आंसर सैटरडे हो जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर स्पष्टतः दिख रहा है। ऑप्शन नंबर दिख रहा है, शिवानी गलत है बाबू। हाँ, अगर यही हम कह देते ना कि 1 मार्च 2007 को फ्राइडे है और फिर हम कह देते कि 1 मार्च और 2008 को कौन सा दिन होगा, तब हम कहते कि सर संडे होगा, यहाँ दो दिन की वृद्धि हो जाती। ऐसा इसलिए होता क्योंकि यहाँ 29 फरवरी, 29 फरवरी 2008 वाला, 2008 वाला क्या हो जाता, तो काउंट हो जाता, काउंट हो जाता। ये बात हमेशा याद रखोगे। लेकिन हम कहाँ से चल रहे हैं, तो 2 फरवरी 2007 को वो कह रहा है कि फ्राइडे है और 2 फरवरी 2008 की वो बात कर रहा है, तो यहाँ एक ही दिन की वृद्धि होनी है और ये आंसर सैटरडे हो जाने। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि 29 फरवरी 2008 में 2008 में काउंट नहीं हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है। तो ये बात छोटी सी बात है, लेकिन गलती करवाने के लिए ये बात बहुत बड़ी बात हो जाती है। आप हमेशा देखोगे कि बच्चे एक दिन आगे या एक दिन पीछे चले जाते हैं, वो क्यों चले जाते हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है? तो उसके पीछे का बेसिक रीजन यही होता है कि हम लोग जैसे ही देखे 2008 तो हम लोग समझ लेते हैं लीप ईयर है और सीधा दो दिन जोड़ देते हैं या दो दिन घटा देते हैं और वहीं पे हम गलतियां करके आते हैं। तो अब इन गलतियों से नहीं आप भागोगे, बिल्कुल इन गलतियों का सामना करोगे। याद क्या रखोगे, सिंपल है, 29 फरवरी काउंटेबल है, that means दो दिन बढ़ेंगे। 29 फरवरी काउंटेबल नहीं है यानी एक दिन बढ़ेंगे। नेक्स्ट वन चलते हैं। देखो आलोक बिंदु बी से शुरू करता है और उत्तर की ओर 5 किलोमीटर गाड़ी चलाता है, ठीक है। उसके बाद वो दाएं मुड़ता है, तो उत्तर से दायां मुड़ने का मतलब पूरब में वो 10 किलोमीटर जाता है। फिर से वो दाएं मुड़ेगा तो दक्षिण में जाएगा और 5 किलोमीटर गाड़ी चलाएगा, और अंत में वो दाएं मुड़ेगा तो दक्षिण से दायां मुड़ने का मतलब पश्चिम में मुड़ेगा और कितना गाड़ी चलाएगा, 3 किलोमीटर, ठीक है। अब कहता है 3 किलोमीटर गाड़ी चलाता है और एक्स बिंदु पर रुक जाता है, तो एक्स बिंदु से बी बिंदु तक उसे किस दिशा में और कितना दूर जाना होगा। तो बी बिंदु यहाँ है हमारा और एक्स बिंदु हमारा यहाँ है। तो ध्यान से देखोगे, नॉर्थ 5 से साउथ 5 कट गए, वेस्ट 3 से ईस्ट 3 कट गए, यानी ईस्ट में 7 बचा। तो बी से एक्स बिंदु आने के लिए मुझे ईस्ट में 7 किलोमीटर जाने होंगे, लेकिन एक्स बिंदु से बी बिंदु जाने के लिए मुझे वेस्ट में कितने 7 किलोमीटर जाने होंगे। तो 7 किलोमीटर पश्चिम किसमें दे रखा है, तो 7 किलोमीटर पश्चिम ए में दे रखा है। तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना, यही सबसे बेस्ट और परफेक्ट आंसर है। ध्यान से देखोगे तीन ही वेन डायग्राम है, एक गायक के लिए है, एक नर्तक के लिए है और एक चित्रकार के लिए है। कहता है कितने व्यक्ति गायक होने के साथ साथ नर्तक भी हैं लेकिन चित्रकार नहीं है, यानी हमको सिर्फ गायक और नर्तक से मतलब है, हमको चित्रकार से मतलब नहीं है। तो देखो आपको स्पष्ट रूप से दिख रहे होंगे, मात्र ये 14 ऐसा है जो गायक और नर्तक दोनों है लेकिन चित्रकार नहीं है, और 14 किसमें दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है। तो आंसर हम लोग ऑप्शन नंबर सी को करने वाले हैं। इजी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ये। अब देखो फिर से आर्ग्यूमेंट की बात करी जा रही है, तो हमेशा याद रखोगे statement and argument logical reasoning का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। खास करके इसमें क्या होता है कि आपको रीजन प्रस्तुत करने होते हैं, ठीक है। अगर आपने सही रीजन दिया तो आपके आर्ग्यूमेंट सही होंगे, और आपने अगर गलत रीजन दिया तो आपके आर्ग्यूमेंट जो होंगे ना वो गलत होंगे। तो देखो क्या कहता है, गांव एक्स के किसानों को उन फसलों की ओर रुख करना चाहिए जिनके लिए गन्ने की तुलना में सिंचाई के लिए कम पानी की आवश्यकता होती है। यानी कोई गांव एक्स है जहां गन्ने की खेती होती है और अब उनसे कहा जा रहा है कि गन्ने की खेती को छोड़कर कोई और खेती करना वो शुरू करे, क्योंकि सिंचाई के लिए पानी क्या पड़ रही है, कम पड़ रही है। ठीक है, अगर कम नहीं पड़ती सिंचाई के लिए पानी तो लोग गन्ना वैसे ही उपजाते रहते, लेकिन कहीं ना कहीं स्टेटमेंट को पढ़ के समझ में आ रहा है कि गन्ने की खेती में पानी अधिक लगते हैं और सिंचाई के लिए वहाँ पानी कम है, इसीलिए उसने कहा कि गांव एक्स के किसानों को उन फसलों की ओर रुख करना चाहिए जिनके लिए गन्ने की तुलना में सिंचाई के लिए पानी कम लगते हैं। ठीक है, अब देखो क्या कहता है, कहता है सर रीजन बताओ। तो पिछले कुछ वर्षों से गांव एक्स में सिंचाई के लिए पानी की उपलब्धता में लगातार कमी आ रही है। अब सोचो गांव एक्स का मुख्य पेशा क्या है, गन्ने की खेती करना, और पानी चाहिए गन्ने को, और पानी की कमी होने लगी है। तो जब पानी की कमी होने लगी है तो हम उसको ये सुझाव देंगे ना कि भैया गन्ने को छोड़कर उसकी खेती करो जिसमें पानी की कम आवश्यकता होती है। तो ये सुझाव हम क्यों देंगे, उसके पीछे का रीजन क्या है? तो उसके पीछे का रीजन ये है कि पिछले कुछ वर्षों में गांव एक्स में सिंचाई के लिए पानी की उपलब्धता में लगातार कमी आ रही है। ठीक है, फिर देखिए क्या कहता है, गांव एक्स में किसानों की आय का मुख्य सोर्स पास के चीनी मिलों की गन्ने की फसल की बिक्री है। तो ये तो रीजन नहीं ना हो सकता है। अब बताओ गांव एक्स के किसानों के कमाई का मुख्य सोर्स है कि भैया बगल में आपके गन्ने की फैक्ट्री है, आपके ये चीनी की फैक्ट्री है, तो आप गन्ना उपजाते हो और वहां बेच करके अपना जीवन यापन करते हो। ये रीजन है तो फिर हम इस रीजन के कारण उनको नहीं कह सकते हैं कि गन्ने की खेती को छोड़ दीजिए और कोई और काम कीजिए। तो ये दूसरा नंबर रीजन नहीं हो सकता है, यानी केवल एक नंबर रीजन सही है लेकिन दो नंबर रीजन गलत है। तो ए नंबर ऑप्शन गलत हो गए। दो कथन का समर्थन नहीं करता है जबकि एक कथन का समर्थन करता है, तो इसके लिए परफेक्ट आंसर जो हो गए ना ये बी हो गए। रिया बाबू सर कैलेंडर पढ़ा दीजिए, बहुत सारे डिस्कशन में वीडियो होंगे रे बच्चा, ठीक है कोशिश करता हूं आपको कैलेंडर पढ़ाने की। देखिए क्या कहता, आमिर आमिर विनीत चंद्र चंद्रा दिनेश इंद्रेश फारूक गुरमीत और हरिओम एक वर्गाकार मेज के मेज के केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। उनमें से चार मेज के कोने पर जबकि अन्य चार भुजाओं के मध्य में बैठे हैं। यानी हम कह सकते हैं कि सर आठ लोगों की आपको व्यवस्था करनी है और इस आठ लोगों को इस तरह से आपको बैठाने हैं कि चार लोग को आप लाइन की भुजा के मध्य में रखो और चार लोग को कॉर्नर में रखो, लेकिन सारे लोग का जो फेस होगा ना सर वो केंद्र की ओर होगा। इसका मतलब है कि राइट एंटी क्लॉक मूव करने वाला है और लेफ्ट यहाँ क्लॉकवाइज मूव करने वाला है। अब देखिए क्या कहता है।
इंद्रेश गुरमीत के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, यानी अगर हम यहाँ कहीं गुरमीत को रखते हैं तो फिर वो बाईं ओर इंद्रेश बैठेगा। अब सवाल उठता है कि गुरमीत को हम मिडिल में रखें कि गुरमीत को हम कॉर्नर में रखें। तो चलिए अगला लाइन हम पढ़ते हैं। इंद्रेश मेज के किसी एक कोने पर बैठा है, यानी इंद्रेश को मेज के कोने पर बैठाना है तो गुरमीत को, किसको? गुरमीत को भुजा के मध्य में बैठना होगा, तभी इसके लेफ्ट में पहला, दूसरा और तीसरा स्थान जो आएगा वो इंद्रेश के लिए आएगा। किसके लिए आएगा? तो इंद्रेश के लिए। अब देख लो क्या कहता है, विनुत फारूक के दाईं ओर दूसरे स्थान पे बैठा है, तो कहीं पे फारूक बैठेगा और फारूक के दाईं ओर पहला नहीं जो दूसरा स्थान होगा उस दूसरे स्थान पे किसको बैठना है बाबू? तो विनीत को बैठना है। ठीक है, अब देख लो अगला लाइन क्या कहता है, फारूक मेज के किसी एक कोने पर नहीं बैठेगा, तो फारूक को हम यहाँ नहीं रख सकते क्योंकि मेज का कोना है, और फारूक को हम यहाँ भी नहीं रख सकते, फारूक को यहाँ भी नहीं। तो जहां भी फारूक को रखेंगे तो ये दो और तीन प्लेस। अच्छा बताओ, अगर फारूक को हम यहाँ रखते हैं तो इसके दाएं में दूसरा विनीत नहीं रख सकते, फारूक को यहाँ रखे तो इसके दाएं में दूसरा विनीत, या फारूक को यहाँ रखे तो इसके दाएं में दूसरा विनीत। यानी फारूक के लिए दो पोजीशन बनते हैं। फारूक के लिए कितने पोजीशन? तो दो पोजीशन बनते हैं। दोनों में से कोई एक पोजीशन पे फारूक आकर के बैठ सकता है। आगे चलिए, फारूक इंद्रेश के ठीक बगल में नहीं बैठा। अब बताओ अगर इंद्रेश के ठीक बगल में फारूक नहीं बैठा तो ना तो फारूक को आप यहाँ रख सकोगे ना ही फारूक को यहाँ। तो फारूक के दो पोजीशन मिल रहे थे, दो में से ये पोजीशन इस कारण कट गए क्योंकि फारूक इंद्रेश के बगल में नहीं बैठा। तो अब आपको फारूक को जो है वो इस कंडीशन पे रखना होगा और इसके दाएं में पहला नहीं दूसरा आपको विनीत को जगह देनी होगी, तो यहाँ विनीत हो गया। आगे चलते रहो, रुकना नहीं है। हरिओम अमीर के ठीक बगल में बैठा है। अब बताओ हरिओम जब अमीर के ठीक बगल में बैठा है तो हरिओम और अमीर के लिए यही दो जगह बचते हैं, यहाँ दोनों को एक साथ नहीं बैठा सकते। हरिओम मेज के किसी भी भुजा के मध्य में नहीं बैठा, तो हरिओम जब मेज के भुजा के मध्य में नहीं बैठा तो हरिओम जी को हम लोग कहाँ बैठा सकते हैं? तो हरिओम जी को मेज के किनारे पर बैठा सकते हैं। और हरिओम किसके ठीक बगल में है? तो आमिर के। तो यहाँ किसको बैठा सकते हैं? तो आमिर को। अभी भी दो घर बचे हुए हैं, आगे चल दो। हरिओम और चंद्रा के बीच केवल तीन व्यक्ति हैं, तो हरिओम और चंद्रा के बीच एक दो तीन व्यक्ति हैं, यानी चंद्रा को हमें यहाँ जगह देना होगा।
अब कहता है दिनेश के बाईं ओर, तो इकलौता दिनेश जो बचा उस दिनेश को आप यहाँ रख लोगे और आपके अरेंजमेंट जो है ना वो पूरे हो जाएंगे। तो दिनेश का मुख तो सेंटर की ओर है, तो इधर जाने पर दिनेश का राइट और इधर जाने पर दिनेश के लेफ्ट, तो दिनेश के लेफ्ट में पहला, दूसरा और तीसरा आमिर मिल रहा है। आमिर किस में है, तो ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। तो आंसर हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी जो है ना यही परफेक्ट और सुटेबल आंसर हो जाएंगे। तो आंसर नंबर बी को कर लेना। अच्छा सेटिंग अरेंजमेंट था, टाइम टेकन था। अच्छा देख लो क्या कहता है, कोडिंग डिकोडिंग है। यदि पहले और अंतिम अंक विषम है तो पहला अंक भी ऑड है और अंतिम अंक भी ऑड है, तो दोनों को एल के रूप में कूटबद्ध कर दो, यानी फर्स्ट और लास्ट एल चाहिए। तो ये वाली ऑप्शन कैंसिल हो गई, ये वाली ऑप्शन कैंसिल हो गई। अब ध्यान से देखो दूसरा क्या कहता है, यदि पहले और अंतिम सम संख्या है तो सम संख्या तो नहीं है तो कट गया। अब दोनों में कॉमन क्या है, तो एल एच जे तक देख लो कॉमन है, सिर्फ के में और डी में डिफरेंट है, यानी पीछे से लास्ट से दूसरा, तो लास्ट से दूसरा आठ है और आठ के लिए हम लोग डी को यूज करने वाले हैं, यानी एल से पहले लास्ट में डी चाहिए, यहाँ के है, बी नंबर ऑप्शन कैंसिल हो गए और ए नंबर ऑप्शन पर्याप्त रूप से हमारे लिए आंसर हो गए, बिल्कुल सही है। देखो एक कूट भाषा में फील एट होम को फोर टू फोर लिखते हैं, ठीक है, और चेक द लॉन्ड्री को फाइव थ्री सेवन, बहुत ईजी है। फील चार लेटर का मिलकर बना, इसके लिए आपने चार लिखा। होम भी चार लेटर का मिलकर बना, आपने चार लिखा। एट मात्र दो ही लेटर के मिलकर बने हैं तो आपने दो लिखा। इसी तरह से अगर चेक की बात करें तो पांच लेटर का है, द की बात करें तो तीन लेटर का है और लॉन्ड्री की बात करें तो सेवन लेटर का है। अब कहता है द कीट इज फ्लाइंग को कैसे लिखोगे, तो द में तीन लेटर यूज किए गए हैं, काइट में चार लेटर यूज किए गए हैं, इज में दो लेटर और फ्लाइंग में टोटल दो चार दो छः लेटर यूज किए गए हैं, यानी चौंतीस छब्बीस चाहिए, जो स्पष्टता ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है। तो आंसर हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी जो है यही बेस्ट और परफेक्ट आंसर है। अच्छा ध्यान से देखो क्या है हमारे पास सीरीज, ट्वेंटी नाइन है, थर्टी थ्री है, व्हाट है, वन वन थ्री है, थ्री सिक्स नाइन है, यही है ना। अंतर देख लो तो अगर हम यहाँ अंतर देखें तो चार का अंतर है, अगर यहाँ आप अंतर देखने की कोशिश करोगे तो नौ में से तीन गए छः और छः में से एक गया पाँच और ये दो सौ छप्पन। क्या आप कह सकते हो कि सर ये तो दो का स्क्वायर है, ठीक है, लेकिन ये कितने का है, तो सर ये सोलह का स्क्वायर है। तो यहाँ कितने होने चाहिए, तो यहाँ चार का स्क्वायर होना चाहिए यहाँ चार का स्क्वायर होना चाहिए और यहाँ से यहाँ आने के लिए आठ का स्क्वायर होना चाहिए, यानी हमेशा दुगना, दो का स्क्वायर, दो दूना चार का स्क्वायर, चार दूना आठ का स्क्वायर, आठ दूना सोलह का स्क्वायर। तो यहाँ चार चको सोलह आपको ऐड करने होंगे, सोलह ऐड कर दो, छः तीन नौ हो जाएंगे, तीन एक चार हो जाएंगे, उनचास चाहिए, उनचास ऑप्शन नंबर बी में स्पष्टता दिख रहा है, तो आंसर हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी जो है यही इसके लिए बेस्ट और परफेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन देखोगे, अच्छा देखिए ध्यान से समझिएगा, इंग्लिश डिक्शनरी तो हम लोग देखते हैं ना, अल्फाबेट के ऑर्डर में हम लोग इंग्लिश डिक्शनरी को रोटेट करते हैं, तो सबसे पहले जो कॉमन है ना आप उसको निकालो, K I N, K I N, K I N, K I N और के I N, तीन लेटर कॉमन है। अब सबसे पहले जी की बारी आएगी, तो जी वाले का चयन करना है, यानी एस वाले को लास्ट में देखना है, तो चार नंबर लास्ट में चाहिए, तो चार नंबर सारे में लास्ट में है, छोड़ दो, आगे चलो जी को पकड़ते हैं। तो देखो जी कॉमन है तो जी से अब कोई मतलब मत रखो क्योंकि ये कॉमन है। तो देखो सबसे पहले डी आएगा, यानी सबसे पहले हमारी मुलाकात तीन नंबर से होगी, डी के बाद एल ई आएगा, फिर एल वाई आएगा, तो तीन के बाद एक मिलेंगे और एक के बाद हमें पांच मिलेंगे, और उसके बाद जी के बाद एस की बारी आएगी, तो जी के बाद एस की बारी यानी दो, तो तीन एक पाँच दो चार चाहिए, तीन एक दो नहीं नहीं, तीन एक पाँच दो चार ऑप्शन नंबर बी में स्पष्टता दे रखा है, तो आंसर हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी जो है यही इसके लिए सबसे परफेक्ट और उचित आंसर होंगे। देखिए आईटी डिप्लोमा बीटेक के लिए बच्चों को सुनहरा मौका दिया गया है। RRB LP loco pilot CBT one की कंप्लीट लाइव बैच मात्र आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में उपलब्ध करवाई गई है। अनलिमिटेड टाइम आप वॉच कर सकते हो, अपडेट स्टडी मटेरियल इस बैच के साथ प्रोवाइड किए जाएंगे और आपका सिलेक्शन हमारी जिम्मेवारी है, इस बैच में तय है। ये टारगेट बैच है जो आपकी 26 जून से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, तो कुछ क्लासेस आपको लाइव मिलने वाले हैं और कुछ क्लासेस आपको रिकॉर्डेड मोड में मिलने वाले हैं। तो अभी तक जिन बच्चों ने इसमें काम नहीं किया है आप बिल्कुल कर लो, रिवीजन के लिए ये परफेक्ट बैच है। अब देख लो बाबू क्या कहता है सर, कुछ टमाटर जो है ना वो आलू है। तो देखो टमाटर को आलू से मिलवाने में मटर मदद नहीं करेगा। कहता है सर कुछ फल आलू हैं, तो फल भी यहीं आलू भी यहीं, रीस्टेटमेंट हमेशा कुछ के केस में सही होगा। फिर कहता है सर कुछ मटर फल है, तो मटर को फल से मिलवाने में आलू मदद कर देगा, यानी दो और तीन सही है। दो और तीन ऑप्शन नंबर बी में स्पष्टता दिखते हैं, तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो गया। अब वेन डायग्राम वाले बच्चे देख लो, जितने भी टमाटर थे ये सारे के सारे टमाटर जो थे वो मटर थे, और कुछ मटर क्या थे भाई, तो कुछ मटर आलू थे। और फिर कहता है सर सारे के सारे आलू क्या हैं, तो सारे के सारे आलू फल हैं। अब देख लो पहला क्या कहता है, कुछ टमाटर आलू है। अच्छा बताओ टमाटर आपके यहाँ खत्म हो रहे हैं, आलू आपके यहाँ खत्म हो रहे हैं, क्या आपको कुछ टमाटर आलू दिखते हैं? तो बोलोगे सर नहीं दिखते हैं।
कुछ फल आलू हैं। अब देखो तो फल का जितना भी हिस्सा है उसके कुछ हिस्से पे आलू है ना, आप कहोगे सर सही है। और कुछ मटर फल है, तो देखो मटर का कुछ हिस्सा और फल का कुछ हिस्सा आपस में मिला हुआ है, आप कहोगे सही है। यानी आंसर किसको लगाओगे तो दो और तीन को लगाओगे, यही इसके लिए परफेक्ट आंसर है। कर लिए थे, बहुत बढ़िया। अच्छा बाबू देखिए तो क्या कहता है, ए इंटू बी का अर्थ है कि ये पिता है, तो इंटू के पहले जो भी शख्स आएगा वो फादर कहलाएगा। और ए माइनस बी का अर्थ है कि ए बी की माता है, तो माइनस के पहले मदर कहलाएगी। और डिवीजन का अर्थ है कि ए बी का भाई है, तो डिवीजन के पहले ब्रदर कहलाएगा। तीन ही सिंबल हम लोग के हाथ लगे हैं। अब कहता है सर पी आर का पिता है, तो पी को पिता होने के लिए लड़का बनना पड़ेगा। अब देख लो ध्यान से, यहाँ पे पी के बाद इंटू है ना, ये मेरे भाई साहब हैं और मेरे भाई के जो पिता होंगे वो मेरे भी पिता होंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए ही जो है इसके लिए परफेक्ट आंसर है। तो आंसर किसको लगा लोगे, तो ऑप्शन नंबर ए को लगा लोगे, आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक मिनट रुक जाओगे, मुझे सिर्फ आंसर थोड़े ना देने हैं, आपको एक्सप्लेन करके समझाने भी हैं। आप आंसर दे सकते हो मुझसे पहले, बिल्कुल। चलिए आइए देखिए क्या दे रखा है। तो हमारे पास सीरीज है। अब ध्यान से देखोगे, एम की प्लेस वैल्यू तेरह में से दो कम कर लो ग्यारह हो जाएंगे, ग्यारह में से दो की कमी कर दोगे नौ, और नौ में से दो की कमी करोगे तो सात होंगे, और सात में दो की कमी करोगे तो पाँच। सारे में जी दे रखा है। अब देख लो दूसरे प्लेस में सारे में ई दे रखा है, तो आपको दूसरा प्लेस चेक करने की कोई जरूरत नहीं है, सीधे तीसरे प्लेस पे पहुंचो। तो देखो बीस से उन्नीस हुए, उन्नीस से अठारह हुए, तो अठारह से कितने होंगे सर, तो सत्रह होंगे। जब सत्रह की बात करें तो ये वाली ऑप्शन कैंसिल हो गई क्योंकि वहाँ अठारह है। अब देखो चौदह से सोलह जाने के लिए दो बढ़े, अठारह दो बढ़े, तो अब क्या चाहिए, तो बीस चाहिए, यानी यू और एस भी कैंसिल हो गया, बच कौन गया, तो ऑप्शन नंबर ए बच गए। तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर एक जो है वही सही है। हाँ बच्चा हम ठीक हैं। अच्छा देखिए तो क्या किया है, नौ दूना अठारह, नौ तिया सत्ताईस, तो छत्तीस दूना चालीस तो होगा नहीं, अट्ठारह और नौ जोड़ दे तो सत्ताईस, छत्तीस और चालीस जोड़ेंगे तो एक सौ चालीस होगा नहीं। अच्छा क्वेश्चन है। पैंतालीस तो नौ पचे पैंतालीस, एक सौ अस्सी, तीन पचे पंद्रह, छः पचे तीस। देख लो मिल गया जी लॉजिक, आसान सा लॉजिक है। पहले अठारह को और सत्ताईस को आप ऐड कर लो, तो ये टोटल कितने हो गए, तो पैंतालीस हो गए। अब बीच वाले से काट दो तो नौ पचे कितने आ गए, पैंतालीस आ गए, यानी बीच वाले से काटने के बाद पाँच आते हैं। इसी तरह से आप क्या करो ना कि चालीस को और 140 को जोड़ दो तो कितने हो जाएंगे, तो 180 हो जाएंगे। बीच में कितना दे रखा है, 36 दे रखा है। 36 से अगर काटोगे तो तीन पचे पंद्रह, छः तीन अठारह, यानी पाँच बार में 180 कट जाएंगे। तो अब देख लो यहाँ आपके पास 40 दिए गए हैं और यहाँ आपके पास x दिए गए हैं, और अब इसको जोड़ करके किससे काटने हैं, 13 से काटने हैं, तो आपके पास 5 आने चाहिए। तो आप कहोगे सर 5 आने के लिए तेरह पचे पैंसठ यहाँ होना चाहिए, तो x का वैल्यू यहाँ कितना होना चाहिए, तो x का वैल्यू सर यहाँ 25 होना चाहिए, तभी आप 65 पूरा कर सकते हो। 25 किस में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए जाएगा। देखिए क्या कहता है, दिए गए चिन्ह के परस्पर स्थान बदल दीजिए तो निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही होगा। अगर हम माइनस और इंटू के स्थान को क्या करते हैं, बदलते हैं, तो यहाँ इंटू रख लो, यहाँ माइनस रख लो। तो पहले तो दो चको दो चको आठ कट गए, अब चार तिहाई कितने हो गए, तो बारह हो गए, और बारह को माइनस करना है ग्यारह में, तो माइनस एक और प्लस पाँच, ऑप्शन नंबर ए ही इसके आंसर हो जाएंगे। तो आगे जाने की हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन कहता है कौन सा समीकरण सही नहीं होगा। अच्छा ये पूछ रहा है कौन सा समीकरण सही नहीं होगा, वही मैं सोचा इतनी आसानी से कैसे बन गए। तो देख लो इंटू के जगह आप माइनस करोगे और माइनस के जगह आप इंटू करोगे, तो देख लो दो दूना चार कट गए, छः दूना बारह हो गए, बारह और सात कितने हो जाएंगे, तो बारह और सात उन्नीस हो गए, और उन्नीस में से आठ घटा तो ग्यारह बच गए, यह भी सही है। इंटू को माइनस और माइनस को इंटू करने पर चार चको कितने कट गए, तो सोलह कट गए, ठीक है। अब छः पचे तीस हो गए और तीस और चार चौंतीस हो गए, चौंतीस में से तीन माइनस हुआ इकतीस, ये भी सही, यानी अब ये सही नहीं होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा नवीन सर को टी आर ई थ्री का इलेवन ट्वेल्व का कटअप बताने को कहें। चलिए बाबू सर से मुलाकात आज होगी तो हम कह देंगे कि अजय कुमार जी के लिए आपके पास मैसेज है। अब देखो क्या कहता है, सिंगल है ना, अच्छा सिंग सिग्नल है। अच्छा बताओ एस का अपोजिट क्या होता है, एच होता है, बोलो सही है। जी का अपोजिट क्या होता है, टी, और ए का अपोजिट क्या होता है, तो जेड, यानी लेटर का अपोजिट लेटर में ही लिखा ऑड वाले प्लेस पे। अब देखो आई का अपोजिट आर, आर का प्लेस वैल्यू अठारह, एन का अपोजिट एम, एम का प्लेस वैल्यू तेरह, एल का अपोजिट ओ, ओ का प्लेस वैल्यू पंद्रह, यानी एक का लेटर में लिख रहा है अपोजिट, एक का डिजिट में लिख रहा है अपोजिट, वॉल्यूम का चाहिए इसको।
वॉल्यूम का चाहिए इसको। तो भी का अपोजिट ई होगा, लेटर में लिखोगे, एल का अपोजिट ओ होगा, लेटर में लिखोगे, एम का अपोजिट एन होगा, लेटर में लिखोगे, लेकिन ओ का अपोजिट एल होगा, आपको इसको डिजिट में लिखना होगा तो 12 लिख दोगे, यू का अपोजिट एफ यानी 6 लिख दोगे और ई का अपोजिट भी यानी 22 लिख दोगे। इसका मतलब है कि 22 के पहले मुझे एन चाहिए, तो 22 के पहले पी दिख रहे हैं, 22 के पहले ओ दिख रहा है, 22 नहीं दिख रहा है। ऑप्शन नंबर ए ही इसके लिए परफेक्ट और सुटेबल आंसर हो गया। तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना, यही इसके लिए परफेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन देखेंगे। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं ना बड़े आसान होते हैं। देख लो केडी आपको दिख रहा है, यहाँ भी केडी दिख रहा है, लेकिन इसके बाद जे दिख रहा है। यहाँ भी आपको केडी दिख रहा है तो यहाँ भी आपको केडी दिखना चाहिए। तो देख लो ई एच के डी दिख रहे हैं, ई एच के डी दिख रहे हैं, ई एच के डी दिख रहे हैं, तो ई एच के डी दिख रहे हैं। अब देख लो तो बी से एफ हुआ, एफ से जे हुआ, जे से क्या होगा? तो 2 से 6 होने का मतलब इसमें 4 बढ़ गए, 6 से 10 होने का मतलब 4 बढ़ गए, तो अब 4 बढ़ करके एन होगा, यानी ये टाइप 2 का सीरीज है। ये कैसा सीरीज है? तो ये टाइप 2 का सीरीज है। विगत कुछ वर्षों में इस सीरीज की डिमांड जो है ना बाबू, ये बढ़ गई है। तो देखिए ध्यान से हमें क्या चाहिए, तो एच ई के एन चाहिए। H E K N option number C में दे रखा है, तो आंसर हमारे लिए ऑप्शन नंबर सी जो है ना, यही सबसे परफेक्ट आंसर होगा। देखिए क्या कहता है, कॉमन है और कॉमन को क्या लिखता है, E Q O O Q P. अच्छा ध्यान से अगर देखोगे तो 3 2 5, 15 2 17, 13 2 15, यानी सारे में 2 जुट गए हैं। किसका चाहिए? मैग्नेट का चाहिए, मैग्नेट का चाहिए। 13 2 15 के लिए ओ चाहिए, ये वाली ऑप्शन कैंसिल। एक में 2 जुटा 3 चाहिए, ये और ये वाली option cancel. Option number B ही इसके लिए परफेक्ट आंसर हो गए, आगे सोचने की कोई जरूरत नहीं है। तीन छक अठारह, पच्चीस छको सौ। अच्छा देखिए क्या किया ना कि 3 का स्क्वायर कर दिया, तो 3 का स्क्वायर कितने हो गए, 9। अब 3 में एक कम कर कर 3 से पहले आता है 2, तो गुना कर दिया तो 9 दूना 18 हो गए। इसी तरह से 9 का स्क्वायर करेगा तो 9 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो 81। अब 81 को गुना करेगा 8 से, तो 8 एकम 8 हो गए और अठी अठी चौंसठ हो गए। है कहीं क्या? ऑप्शन नंबर सी में है, तो आंसर हमारे लिए ऑप्शन नंबर सी जो है यही इसके लिए बेस्ट आंसर है।
देखो एक ही पासे को दो बार घुमाए गए हैं और कहता है कि सर डी का विपरीत बतलाओ। तो हम जानते हैं कि जब एक ही पासे को दो बार घुमाए और दोनों बार में दो एलिमेंट कॉमन बना दे तो जो भी सिंगल सिंगल वाला एलिमेंट होगा वो एक दूसरे का अपोजिट होगा, यानी डी का अपोजिट ई और ई का अपोजिट डी होगा, तो डी का अपोजिट मांगा है तो ई होगा। ये लास्ट क्वेश्चन थे। आज की सभा हमारी यहीं बर्खास्त होती है। कल फिर से मुलाकात होगी सेम टाइम पे, और कल भी हम लोग 25 से 30 बेहतरीन क्वेश्चंस को देखेंगे।